हाँ जी, गुड इवनिंग। तो पिछला जो रिवीजन हुआ वो किसका हुआ? कैपिटल। आज एक इंपॉर्टेंट चैप्टर का रिवीजन होगा जिसका नाम है डेरिवेटिव। सर डेरिवेटिव्स में टोटल मिलाकर कितने पार्ट में होगे? दो पार्ट। और डेरिवेटिव में पहला पार्ट में ऑप्शन होगा, सिर्फ ऑप्शन, और दूसरे पार्ट में होगा future plus real option plus derivative का जो थियरी आया है, it means amendment भी रिवीजन में कवर्ड होगा। कंप्लीट, कंप्लीट जो भी वेदर डेरिवेटिव है, इलेक्ट्रिसिटी डेरिवेटिव्स है, और इसके अलावा एग्जॉटिक ऑप्शन है, जितना भी अमेंडमेंट है, रियल ऑप्शंस है, सब पार्ट नंबर टू में कवर हो जाए। पार्ट नंबर वन में हम जो डिस्कशन करेंगे वो ऑप्शन का करेंगे, उसमें रियल ऑप्शन नहीं होगा, रियल ऑप्शन पार्ट नंबर टू में आएगा। ठीक है जी, यस सर, स्टार्ट करें बिना टाइम बर्बाद करें। सर डेरिवेटिव क्या होता है ये मैं नहीं बताऊंगा, बिल्कुल काम काम की चीज। हमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है ऑप्शन, हमें पढ़ना है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। हालांकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के क्वेश्चन नहीं है, फॉरवर्ड और फ्यूचर एक ही है। It means अगर मैं कहूँ दो ही पार्ट है, एक है ऑप्शन और एक है फ्यूचर। तो पहले बात किसकी करेंगे? ऑप्शन। ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं ये सब ये समझाने के लिए था, तो ये आपके काम नहीं आएगा। ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं? ऑप्शन दो टाइप के होते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। जब हमको लगता है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा, जब हमको ऐसा लगता है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल ऑप्शन, हम कॉल ऑप्शन खरीदते हैं, हम लॉटरी की टिकट खरीदते हैं। और जब हमको ऐसा लगता है कि प्राइस गिरेगा तो कौन सा ऑप्शन खरीदते हैं? पुट ऑप्शन हम खरीदते हैं। मैंने कहा हमने लॉटरी की टिकट खरीदा, बदले में हमें क्या देना होता है? प्रीमियम। प्राइस बढ़ेगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे कॉल ऑप्शन, और अगर प्राइस कम होगा तो हम पुट ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। ठीक है, प्राइस बढ़ेगा तो कॉल, हम अगर हमने कॉल ऑप्शन खरीदा और प्राइस बढ़ा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे, और प्राइस कम हुआ तो हम लैप्स कर देंगे। ये बात डिटेल में ज्यादा समझाने की जरूरत। ओके सर, सर जैसे, अ, हम ऑप्शन खरीदते हैं तो बदले में प्रीमियम देते हैं, यस। तो एक दूसरी पार्टी होती है जिसका नाम होता है ऑप्शन राइटर। मैं कौन हूं? मैं हूं ऑप्शन होल्डर। मेरा जो जाएगा वो क्या जाएगा? प्रीमियम। और वो प्रीमियम किसके पास चला जाता है? ऑप्शन राइटर के पास चला जाता है। ये तो आपको मैं याद दिला रहा हूं, मैं, अ, मैं कॉन्सेप्ट नहीं करवा रहा हूं, कॉन्सेप्ट आपका किया हुआ है। प्लीज मैं इसको नौ घंटे में कन्वर्ट नहीं करना चाहता डेरिवेटिव।
काम काम की चीज, ठीक है sir. Call option, put option, price बढ़ने पे हम कॉल ऑप्शन खरीदते हैं, प्राइस गिरने पे हम पुट ऑप्शन खरीदते हैं, और जो ऑप्शन राइटर होता है वो हमको प्राइस बढ़ा तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे तो डिफरेंस जो मिलेगा वो कौन देगा सर? वो ऑप्शन राइटर देगा, ठीक है। तो दो पार्टी होती है, एक है ऑप्शन होल्डर और एक है ऑप्शन। ये बेसिक चीजें थी जो समझाने के लिए। It means हमारा फोकस है कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन पे। कॉल ऑप्शन में जब हमको लगता है कि प्राइस बढ़ेगा तो कॉल ऑप्शन, और जब हमको लगता है कि प्राइस गिरेगा तो पुट ऑप्शन। एक एग्जाम्पल भी लिया था, फटाफट से एग्जाम्पल करते हैं। अ, हमने शेयर खरीदा था, हमने क्या खरीदा? Call option. एक्सरसाइज प्राइस क्या है? इस एक्सरसाइज प्राइस को क्या बोलते हैं? स्ट्राइक प्राइस भी बोलते हैं। हमने कॉल ऑप्शन खरीदा 300 पे, मतलब 300 से ऊपर जाएगा तो कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। बदले में क्या देना है? प्रीमियम। प्रीमियम कितना गया? 35। और मैंने कहा था यार प्राइस क्या होना चाहिए? कॉल ऑप्शन खरीदे सर, प्राइस बढ़ना चाहिए। प्राइस बढ़ना चाहिए तो कितना बढ़ना चाहिए सर? इतना बहुत ज्यादा बढ़ेगा तो मजा आ जाएगा, पर इतना तो बढ़ना चाहिए कि मेरा प्रीमियम की रिकवरी हो जाए। It means BP break even point पूछ रहा था, अगर प्राइस बढ़ेगा और 335 हो जाएगा तो उसको बोलेंगे हम बीपी, अगर उससे ऊपर जाएगा तो हम गेनफुली एक्सरसाइज करेंगे, मतलब एक्सरसाइज करने पे फायदा भी होगा। तो होता क्या है, वो आपको कुछ प्राइस दे देता है और स्ट्राइक प्राइस आपको मालूम है 300, हमेशा ऐसे लिख लिया करो, 300 से ऊपर होगा तो कॉल एक्सरसाइज। सर 250 पे लैप्स, ग्रॉस पे ऑफ का मतलब क्या होता था? 3 महीने बाद या उस दिन, मैच्योरिटी पीरियड के दिन, उस दिन हमें कितना पैसा मिलेगा। सर हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे, जीरो। और आज कितना पैसा जा रहा? 35। Sir time value of money ignore, पूरे ऑप्शन टॉपिक में time value of money ignore करते हुए चलना, इसमें, इस पे, इस पे। तो लॉस कितना आपको हो गया? 35। 270 पे भी एक्सरसाइज नहीं करेंगे, 290 पे भी नहीं, थ्री, 320 पर एक्सरसाइज करेंगे। मैच्योरिटी में हमें 20 मिल जाएगा, यस सर, पर 35 किया हमने, ऑप्शन एक्सरसाइज तो किया पर ये गेनफुली एक्सरसाइज नहीं है, अभी भी हमको लॉस हो रहा पर 35 का लॉस नहीं हो रहा, थोड़ा कम लॉस। और सर प्राइस बढ़ेगा तो फिर तो फायदा ही फायदा है। ये किसकी बात किया मैंने? Call option. सर ये बनाने के लिए आता है, ये कुछ नहीं आता, आपको डिटेल में समझा रहा था तो वो काम आ गया। पर अब रिवीजन में हम ये काम, पुट ऑप्शन आपको ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, इस पे एक एग्जाम्पल भी कर लेते हैं। स्ट्राइक प्राइस कितना? 480, 480 से कम होना चाहिए, हम भगवान से प्रार्थना करें। तो प्रीमियम कितना गया? प्रीमियम गया 40 रुपये। तो बीपी, बीपी में क्या होगा? पुट ऑप्शन है यार, प्राइस कम होना चाहिए और एटलीस्ट इतना तो कम हो जाए, 40 की रिकवरी हो जाए, तो बीपी कितने पे आएगा? 400।
ठीक है, अब वही है, प्राइस दे देगा सर, कम होने पे एक्सरसाइज 400 हुआ तो 4, याद रखना कि हमेशा ना यहाँ ऐसे लिख दिया करना 480 से कम, तो 480 से कम तो 80 मिलेगा, 40 गया तो 40 का प्रॉफिट। ओके सर, प्राइस 480 से अगर कम होगा तो एक्सरसाइज होगा और फिर इधर तो लैप्स हो जाएगा। कॉल और पुट मुझे ज़्यादा समझाने की पे ऑफ बनाया था, आपको डिटेल में डिस्कशन की अभी ज़रूरत। ओके, ये वाला एग्जाम्पल, ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 प्लीज अब ध्यान से, हम सीधा क्वेश्चन पे पहुंच रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 3 एक जैसा है, हालांकि मैं क्वेश्चन नंबर 3 नहीं करवाऊंगा, पर क्वेश्चन नंबर 3 आपके AFM मॉड्यूल का है टी वाई के 20, तो क्वेश्चन नंबर 3 की अपेक्षा अगर आप क्वेश्चन नंबर 1 भी कर लोगे तो भी चले। ठीक है जी, पढ़ते हैं। The equity share of SSC Limited is quoted 310। आज शेयर का प्राइस 310 है, ये किसी काम का नहीं है बच्चे, इसमें कंफ्यूज हो जाते। 310, 310 से कोई लेना देना नहीं है, हमारा काम का प्राइस कौन सा है, स्ट्राइक। और बोल रहा 3 मंथ कॉल ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है, प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, 8 रुपए, और साथ में 3 मंथ पुट ऑप्शन भी अवेलेबल है, प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, 7 रुपए। हम खरीद नहीं रहे हैं, आप ये मत बोलना कि सर हम कॉल और पुट दोनों खरीद रहे हैं, क्योंकि ऐसा वाला भी क्वेश्चन है ऑप्शन स्ट्रेटजी करके। यहां वो बोल रहा है कॉल ऑप्शन भी अवेलेबल है, पुट ऑप्शन भी अवेलेबल है, ठीक है भैया। तो बोले आप निकालिए नेट पे ऑफ, इसके लिए ऑप्शन होल्डर, हमने ऑप्शन खरीदा है। अगर आप कॉल ऑप्शन होल्डर हो, अगर आप पुट ऑप्शन होल्डर है, अलग अलग। अगर मैं कॉल खरीदता हूं, स्ट्राइक प्राइस कहाँ है भाई? सर स्ट्राइक प्राइस है 320, हमें क्या निकालना है, नेट पे। सर अगर मैं कॉल खरीदता हूं तो 320 से ऊपर में एक्सरसाइज होगा, यस। और प्रीमियम कितना जा रहा है सर? प्रीमियम जा रहा है 8 रुपये। अगर पुट ऑप्शन खरीदता हूं तो 320 से कम में एक्सरसाइज होगा, प्रीमियम कितना जा रहा है, 7। वन बाई वन करो। सबसे पहले किसकी बात कर लेते हैं, कॉल ऑप्शन। तो कॉल ऑप्शन में यहां मैंने सबसे पहले मार्केट प्राइस लिखा, हमेशा यहां मैं लिख दिया करूंगा 320 से ऊपर में सर 300 में लैप्स तो ग्रॉस पे ऑफ 0, 310 में भी लैप्स 32। कब एक्सरसाइज होगा? जब 320 से ज्यादा जाएगा तो सर 330 पर एक्सरसाइज, डिफरेंस कितना मिलेगा, 330 माइनस 320 कितना रुपए, 10 रुपए, और यहाँ कितना मिलेगा, 20। प्रीमियम माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा नेट। ठीक है सर, यहाँ तो मैं ना ऐसे क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा जिसमें वाकई रिवीजन की ज़रूरत नहीं है। इन क्वेश्चंस में रिवीजन की ज़रूरत नहीं है तो इस पे टाइम नहीं लगाऊंगा। टाइम किस पे लगेगा, जो थोड़े क्वेश्चन डेंजर है।
पुट ऑप्शन ये और एक चीज बोल रहा है, क्या बोल रहा है जरा पढ़ते हैं। Indicate the price range at which the call and the put option may be gainfully exercise. Sir gainfully exercise का मतलब एक्सरसाइज हो और फायदा भी हो, ऐसा प्राइस बताइए। कॉल ऑप्शन में कॉल ऑप्शन कब गेनफुली एक्सरसाइज होगा? सर 320 से ऊपर होना चाहिए और 320 से ऊपर नहीं होना चाहिए, 328 से ऊपर होना चाहिए, तब बोलेंगे कि हाँ जी एक्सरसाइज करने पे कुछ फायदा भी मिल रहा है, गेनफुल एक्सरसाइज। 320 पे भी एक्सरसाइज है, 320 के ऊपर। अगर मैं कहता हूँ 322 होता है तो ऑप्शन एक्सरसाइज है पर गेनफुली नहीं है, यहाँ तो छह रुपए का लॉस है। तीन सौ थ्री टू सर बीपी पूछ रहा है इनडायरेक्टली, वही मैंने लिखा कि जब कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा, जब 328 से ऊपर। ऐसे पुट ऑप्शन का हमने निकाला, पुट ऑप्शन का बच्चों ने खुद ने कर लिया, बोले छोड़ दो सर हम कर लेंगे। पुट चले आगे, इन सब चीज़ों में मैं टाइम बर्बाद नहीं करूँ। सर क्वेश्चन नंबर थ्री दिल करेगा तो कर लेना, हालाँकि ई वाई के twenty. Okay sir question number four करने की ज़रूरत नहीं है, कट कर दीजिए, रिवीजन में काम नहीं आएगा। Sir types of option on the basis of maturity, थोड़ा सा थियोरी, दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, याद काम आएगा। एक होता था अमेरिकन ऑप्शन, एक होता था यूरोपियन। अमेरिकन ऑप्शन क्या होता था सर? अमेरिकन ऑप्शन में, यूरोपियन ऑप्शन में क्या होता सर? जैसे मैच्योरिटी पीरियड तीन साल है, सॉरी तीन महीने है, तो यूरोपियन में हम मैच्योरिटी को ही एक्सरसाइज कर सकते हैं, उससे पहले एक्सरसाइज नहीं कर सकते। और अमेरिकन में सर, अमेरिकन में हम बीच में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते। तो अमेरिकन यूरोपियन ढंग से समझा हुआ बेसिक चीजें मैं नहीं समझा। ओके सर, सर कितने पार्टिसिपेंट होते हैं, थियरी आ सकता, एक हेजर्स, एक स्पेकुलेटर्स और आर्बिट्रेजर्स, सब आपको आता, ना जाने कितना रिवीजन चल रहा है आपका, है ना, ना जाने कितना आर्बिट्रेज कर दिया है, ना जाने कितना स्पेकुलेशन किया आपने, ना जाने कितना हेजिंग किया है। तो ये जब शुरू में चलता है ना यार डेरिवेटिव क्लास, तो कब तब काम आता, अभी किसी काम का नहीं, सब पता है आपको कि क्या होता है। हाँ इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकता है, अ, तो जरूरत पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी एक इन द मनी क्या होता है, एट द मनी क्या होता है, आउट ऑफ द मनी क्या होता है, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, टाइम वैल्यू क्या होता है, ये सब काम पड़े। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ इन द मनी क्या होता है। अगर कॉल ऑप्शन मान लो, मान लो, मान लो अमेरिकन ऑप्शन है, हाँ तो कभी भी एक्सरसाइज हो सकता है। सर इन शब्दों का क्या यूज है? यूज है आगे। ओके, इन द मनी क्या होता है? मान लो यार कॉल ऑप्शन है, बिल्कुल ध्यान से समझना, कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज प्राइस क्या है? एक्सरसाइज प्राइस है तीन सौ, तीन सौ से ऊपर में एक्सरसाइज। अभी मार्केट प्राइस क्या चल रहा है सर? अभी मार्केट प्राइस चल रहा है तीन सौ बीस रुपए, अभी मार्केट प्राइस चल रहा है तीन सौ बीस। तो यार ये तो अभी की अभी फायदा है। यस, ऐसे ऑप्शन को बोलेंगे यार ऑप्शन क्या है, बोलेंगे इन द मनी.
अगर एक्सरसाइज करेंगे तो एक्सरसाइज किया जा सकता तो ऐसे ऑप्शन को बोलेंगे इन द मनी। ओके, और सर अगर 300 और 300 दोनों बराबर है तो इसको बोलते हैं एट द मनी। हालाँकि एक्सरसाइज अभी नहीं किया जा सकता पर इसको एट द मनी बोलेंगे। यार दोनों बराबर चल रहा है, पर प्रॉब्लम जब जाएगी जब कॉल ऑप्शन में 290 प्राइस है तो यार ये तो लॉस का सौदा है ना यार, 300 से ऊपर में एक्सरसाइज और अभी तो 290 चल रहा है, तो ऐसे ऑप्शन को बोलते हैं out of the money. In the money, call option में इन द मनी कब कहलाता है? Call option in the money कब कहलाता है sir? Call option in the money तब कहलाएगा जब प्राइस ज्यादा रहेगा, स्ट्राइक प्राइस से ज्यादा, ज्यादा ही होना चाहिए, और बराबर रहेगा तो एट द मनी, कम रहेगा तो पुट ऑप्शन में कब फायदा सर? कम रहेगा तो, तो कम रहेगा, करंट मार्केट प्राइस कम होना चाहिए, कम होना चाहिए तो उसको इन द मनी कहेंगे। तो ये चार्ट बनाया है, इसकी जरूरत कहाँ पड़ेगी वो बाद में सोच। ऐसे और शब्द यूज होता है, एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू और एक होता है टाइम वैल्यू। और ये क्या था सर? मैंने कहा मान लो कॉल है, एक्सरसाइज प्राइस है 300 और सर मार्केट प्राइस है 320, मान लो अमेरिकन ऑप्शन है, अभी के अब एक्सरसाइज करोगे तो कितने का फायदा? 20। हाँ सर, हमसे प्रीमियम लिया गया और हमसे प्रीमियम लिया गया है 24 रुपये। तो सर 4 रुपये एक्स्ट्रा क्यों? क्योंकि भाई टाइम है ना, और आज थोड़ी ना एक्सरसाइज कर रही तो आज का प्राइस है, अभी की अभी 20 रुपए का फायदा है। यस, तो जो डिफरेंस है अभी की अभी एक्सरसाइज करूँगा तो 20 का फायदा, पर जो एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, एक्स्ट्रा मुझसे मांगा जा रहा है, कितना एक्स्ट्रा मांगा जा रहा है? 4 रुपए। वो किस वजह से मांगा जा रहा है? क्योंकि सर अभी टाइम है 3 महीने को, बीच में वॉलेटिलिटी हो सकता है, तो वो प्रीमियम आपको देना पड़ा है। It means जो 24 रुपया दे रहा है उसमें 20 रुपए आपका इंट्रिंसिक वैल्यू है और 4 रुपए वॉलेटिलिटी प्रीमियम है, या इसको आप बोल सकते हो क्योंकि टाइम बाकी तो उसको टाइम वैल्यू भी। सिंपल है, ये सब लिखवाया था, और क्योंकि ये बेसिक चीजें हैं तो इस पे ज्यादा ध्यान ना भी दोगे तो। एग्जाम्पल था क्या ओटीएम है, कब एटीएम है, टाइम पास है, और ये भी टाइम पास। शॉर्ट सेलिंग जरूरी है, बिना शॉर्ट सेलिंग की। शॉर्ट सेलिंग क्या होता है सर? शॉर्ट सेलिंग ये होता है कि हमको लगने वाला है कि शेयर का प्राइस गिरने वाला है, आज ज़्यादा प्राइस है पर आने वाले दिनों में शेयर का प्राइस गिरने वाला है, उसे कैसे फायदा उठा? शॉर्ट पोजीशन नहीं बोल रहा हूँ मैं, फ्यूचर पे मत चले जाना, क्योंकि आपने आगे का पढ़ लिया ना तो आप अपना ज्ञान देना स्टार्ट करोगे। शॉर्ट सेलिंग में होता क्या, हम किसी से जिसका ऐसा पर्सन जो होल्ड करना चाहता है शेयर्स लॉन्ग टर्म के लिए, उससे हम शेयर उधार लेंगे और मार्केट में बेच देंगे ज़्यादा कीमत, और उस पर्सन से बोलेंगे जिससे हम उधार ले रहे हैं उससे बोलेंगे हम आपको शेयर का शेयर वापस करेंगे, और जब कम हो जाएगा 3 महीने बाद जब कम हो जाएगा तो सस्ते में खरीद के वापस कर देंगे। तो वही बात मैंने यहाँ डायग्राम से समझाया था कि राम अभी मार्केट प्राइस क्या चल रहा है 500, तो राम क्या करेगा, स्टॉक बोरो करेगा आज किससे, श्याम से, इसको बोलते हैं स्टॉक लैंडर। बोरो किया, बोरो करके करंट मार्केट प्राइस में बेच दिया, कितने में, पाँच सौ रुपये। अब बदले में मार्केट से तीन महीने बाद सस्ते में खरीद के वापस कर दोगे। इसका नाम क्या है सर, इसका नाम है शॉर्ट सेलर, इसका नाम है स्टॉक लैंडर। सर इसको क्या फायदा है, इसको कुछ लैंडिंग चार्जेस वगैरह मिल जाए। सर इसको क्या फायदा है, इसको फायदा है ना बेटे, पाँच सौ का बेचा, पाँच सौ का बेचा और चार सौ में खरीद के वापस कर दिया। ओके, एक चीज आती है डिविडेंड। अगर बीच में डिविडेंड अनाउंसमेंट हो जाता है तो श्याम का बैठे बैठाए नुकसान है। यस, इस कंडीशन में राम को डिविडेंड भी कंपनी, क्योंकि यार इसने तो शेयर बेच दिया था और जो डिविडेंड मिल रहा है वो तो इसको मिल गया। तो भाई बात यह है कि ये श्याम बोलेगा भाई सुनो, आपकी वजह से मेरे डिविडेंड का लॉस हुआ तो राम आपको डिविडेंड भी देना पड़ेगा। याद करो ऐसा मैंने कुछ करवाया था। इस पे एक क्वेश्चन है, हालाँकि वो क्वेश्चन एग्जाम का है पर करना जरूरी। ओके, बाकी ये मैंने लिखवा रखा है, आपका दिल करेगा तो पढ़ लेना। ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, इस पे शॉर्ट सेलिंग पे एक बार डिस्कस कर लें कि बोले मिस्टर ए एक हजार शेयर, ठीक है, फेस वैल्यू कितना है सौ, ऑफ किस कंपनी के sir, ABC limited. He wants to hold this share for long term, और जो मिस्टर ए है ना वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड। अब शॉर्ट सेलर पिक्चर में आएगा और शॉर्ट सेलर आ गया messrs X Y Z. Messrs X Y Z क्या बोल रहा है, मैसर्स एक्स वाई जेड बोल रहा है कि भाई सुनो, इससे बोल रहा है मिस्टर ए मुझे शेयर उधार दीजिए एक हजार शेयर्स, और उधार लेकर वो क्या कर रहा है, लैंड कर रहा है और स्टॉक लैंडिंग स्कीम के शेयर उधार ले रहा है, उधार लेगा और करंट मार्केट प्राइस में बेच देगा। सर आज की डेट कौन सी, सर कर दूंगी, आज की डेट है एक जनवरी, एक जनवरी बीस। बोले shares to be borrowed for three month, एक जनवरी से इकतीस, मतलब तीन महीने के लिए उधार लिया जा रहा है शेयर। अब सामने वाला जो मुझे शेयर उधार ले दे रहा है वो तो हमसे मुझसे कुछ तो मांगेगा, तो बोले वो बोल रहा है कि आपको लैंडिंग चार्जेस देना पड़ेगा, कितना परसेंट, वन परसेंट, और हर महीने देना पड़ेगा। और किस प्राइस पे, बोले जो भी क्लोजिंग प्राइस होगी ना मंथ की, उस, उस प्राइस का वन परसेंट देना पड़ेगा। अब एक बात और है, ये बैंक गारंटी वाली बात समझना, इसमें बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। बैंक गारंटी मैंने सामने वाले पर्सन से शेयर उधार लिया और बेच दिया। मैं कहता हूँ मैं आपको लैंडिंग चार्जेस दे दूँ। कोई कहेगा भैया लैंडिंग चार्जेस तो ठीक है, आप शेयर वापस करोगे कि नहीं करोगे? मैंने कहा मैं गारंटी दिलवाता हूँ ना यार। तो बोले किससे गारंटी? मैंने कहा बैंक से। तो बैंक वाला ऐसे तो गारंटी नहीं देगा, तो बैंक वाला मुझसे बैंक गारंटी दे तो देगा बैंक, पर चा-, फ्री में नहीं देगा, चार्जेस भी। It means मुझे, मैं कौन हूँ? मैं हूँ शॉर्ट सेलर। मैं ये जो काम करूँ, मुझे सामने वाले पर्सन को जिसका शेयर है उसके लैंडिंग चार्जेस भी देना पड़ेगा, साथ में बैंक गारंटी का भी पैसा देना, डबल पैसा। और इंफॉर्मेशन है बैंक गारंटी का चार्जेस है कितना परसेंट लिखा है, आठ परसेंट पर एनम। और इसके अलावा डिविडेंड भी डिक्लेयर्ड हो गया पच्चीस परसेंट। तो अब मुझे इस बंदे को जिससे मैंने शेयर उधार लिया था दो टाइप का पैसा देना पड़ेगा, लैंडिंग चार्जेस देना पड़ेगा और डिविडेंड भी कंपनसेशन का। इस बंदे को दो चीजें और बैंक वाले को बैंक गारंटी। ये बड़ा महँगे का सौदा है। बोले क्लोजिंग प्राइस ये हो गया, एक जनवरी का प्राइस दिया हुआ, उसके अलावा ये है क्लोजिंग प्राइस थर्टी फर्स्ट जनवरी का। सर ये किसका क्यों दिया होगा? ये आपको लैंडिंग चार्जेस निकालने के काम आएगा। सबसे पहले पूछा क्या है, अर्निंग बताइए mister A to stock lending scheme in both the scenario. अगर प्राइस बुलिश हो, अगर प्राइस बेयरिश हो। अब एक मेरी बात समझना, मिस्टर ए कौन है सर? जिसके पास, जिसके एक्चुअल में शेयर्स, उसको लैंडिंग चार्जेस मिलेगा और उसको डिविडेंड भी तो कंपनसेट करेंगे। तो अब प्रॉब्लम क्या है, अगर वो अर्निंग की बात करो तो मुझे ऐसा लग रहा कि अर्निंग का मतलब यार लैंडिंग चार्जेस और डिविडेंड। बोले वो नहीं, यहां बोला है मिस्टर ए की अर्निंग निकालिए और यहां बोला है टोटल अर्निंग निकालिए। तो इंस्टीट्यूट ने क्या किया, बोले आप ज्यादा दिमाग मत चलाइए। आईसीएआई का कहना है कि यहाँ लैंडिंग, स्टॉक लैंडिंग से कितनी इनकम होगी, मतलब यहाँ जो बात होगी वो किसकी बात होगी, लैंडिंग चार्जेस की, और जो डिविडेंड है वो डिविडेंड यहाँ जोड़ देंगे तो ये टोटल अर्निंग आ जाएगी। तो समझाओगे, सबसे पहले लैंडिंग चार्जेस निकाले, कितना परसेंट, वन परसेंट। तो जनवरी का अगर प्राइस एक हज़ार बीस है तो एक हज़ार बीस का वन परसेंट, अगर नौ सौ अस्सी है तो नौ सौ अस्सी का वन परसेंट। ऐसी फैब का निकाला, ऐसी मार्च का निकाला, सबको जोड़ दिया, ये एक शेयर पर निकला और एक हज़ार से मल्टीप्लाई किया तो ये लैंडिंग चार्जेस किसको मिलेगा, मिस्टर ए को। इसके अलावा मुझे मिस्टर ए को डिविडेंड भी तो कंपनसेट हुआ, लैंडिंग चार्जेस सिर्फ अर्निंग निकला, टोटल अर्निंग में उन लोगों ने क्या किया, डिविडेंड इनकम भी जोड़ दिया। ये जो लैंडिंग चार्जेस निकला था ना उसको यहाँ लिखा और डिविडेंड इनकम भी जोड़ दिया। तो डिविडेंड इनकम पच्चीस रुपए कैसे आया बेटे, पच्चीस परसेंट और शेयर का फेस वैल्यू चेक करोगे तो शेयर का फेस वैल्यू सौ रुपये होगा, तो सौ रुपये का ट्वेंटी फाइव परसेंट पच्चीस रुपये। और डिविडेंड भी कभी भी एनुअलाइज मत कर देना।
तो ये आ गया है टोटल अर्निंग किसकी, mister A. What is the profit और लॉस टू मिस्टर एक्स, जो शॉर्ट सेलर है भाई साहब उसको क्या प्रॉफिट और लॉस हुआ। पहले उसने जिस दिन शेयर उधार लिया था उस दिन बेचा, कितने में बेचा होगा सर, 1000। वापस कितने का खरीदना पड़ेगा, 1050। तो सर 50 रुपए का तो ये लॉस हो गए। यस, साथ में लैंडिंग चार्जेस दे रहा है, साथ में बैंक गारंटी भी दे रहा है, साथ में डिविडेंड भी कंपनसेट कर रहा है। तो ये तीनों चारों चीजें पकड़ना पड़ेगा ना, फिर देखना पड़ेगा कि उसको प्रॉफिट या लॉस हो। सबसे पहले 1000 में बेचा था, 1000 में, 1050 में वापस खरीदना पड़ा, तो सर यहाँ तो लॉस हो गया। यस, और लैंडिंग चार्जेस भी देना पड़ा, लैंडिंग चार्जेस इस बंदे को, ठीक है सर, वो भी हो गया। और साथ में बैंक गारंटी, बैंक गारंटी देखो कैसे निकली, जिस दिन ट्रांजेक्शन हो रही उस दिन शेयर का प्राइस कितना था, 1000। बैंक गारंटी का चार्ज है 8% पर एनम, और गारंटी कितने महीने के लिए, 3 महीने के लिए, तो 20 रुपए का बैंक गारंटी। और अगर सर प्राइस 940 हो जाएगा तो, तो सोचो ना यार, 1000 में मैंने उधार लेके 1000 में बेच दिया था और 940 में खरीद के वापस कर दिया, तो सर यहाँ प्रॉफिट है पर लैंडिंग चार्जेस तो जाएगा और बैंक गारंटी भी जाएगा। बस एक दिक्कत है, यहाँ डिविडेंड भी होना चाहिए था, डिविडेंड नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, आईसीएआई ने ऐसा ही किया। तो ये आपको तीन चीजें ऐड करना पड़ेगा, प्रॉफिट और लॉस, लैंडिंग चार्जेस और बैंक गारंटी। अच्छा क्वेश्चन है शॉर्ट सेलिंग पे, इस क्वेश्चन में टाइम लगना था वो मैंने लगाया। ओके, आगे चल रहा है, अभी बेसिक ही चल रहा है आपका। Expected value of option, sir ये क्या है, ये सिंपल है, मैं क्या निकालने की कोशिश, मैं ये कह रहा हूँ कि यार कि अगर मैं ऑप्शन खरीदता हूँ या ऑप्शन राइट करता हूँ, ऑप्शन राइट करना एक ही वैल्यू निकलता है, मैं ऑप्शन खरीदता हूँ, अगर मैं ऑप्शन खरीदता हूँ तो मुझे क्या-क्या फायदा होगा, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे प्रोबेबिलिटी से। अगर मल्टीप्लाई कर देंगे प्रोबेबिलिटी से तो वो जो आएगा वो आएगा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट। प्रॉफिट ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा। सर मल्टीप्लाई करते जाएँगे प्रॉफिट को प्रोबेबिलिटी से तो जो आएगा उसको नाम है एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, या उसको आप एक्सपेक्टेड ग्रॉस पे ऑफ बोल दो। प्रीमियम की मत माइनस करना, क्यों सर? बेटे प्रीमियम अभी तो हम ये एक्सपेक्टेड की बात कर रहे हैं, फ्यूचर में कितने का फायदा, अभी की बात छोड़ो, फ्यूचर में मेरा कितना, और जो प्रॉफिट होता है वही तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन है। मैं जो ऑप्शन खरीद रहा हूँ उससे मुझे फ्यूचर में क्या फायदा हो सकता है, मैं ग्रॉस पे ऑफ की बात करूँगा, मैं प्रीमियम माइनस नहीं करूँगा। प्रीमियम तो आज पे करना वो बाद में सोचा जाएगा। ओके।
तो वही चीज दिया हुआ है यहाँ, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन है सर? कॉल। प्राइस क्या है? पाँच सौ रुपये स्ट्राइक प्राइस है, मतलब पाँच सौ से ऊपर होगा तो एक्सरसाइज। तो अगर पाँच सौ बीस हुआ तो सर बीस रुपए का फायदा, उस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री, तो सर ये आ गया सिक्स। सर अगर फाइव थर्टी हुआ तो, अगर फाइव वन और फोर नाइन जीरो हो तो लैप्स हो जाएगा, और सर चार सौ अस्सी हुआ तो लैप्स हो जाएगा। तो ऑप्शन से मुझे, मेरे पास जो पेपर है उससे मुझे फ्यूचर में क्या लगता है कितने का फायदा होगा, तेरह रुपए का, यही कहलाएगा एक्सपेक्ट ऑप्शन। ऐसे ही किसका कर किया, पुट का, तो पुट का वैसे ही निकाल लोगे आप। ओके, ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नहीं क्वेश्चन है। हमारी बुक में देखोगे तो हमारी बुक में मिलेगा AFM की बुक में टी वाई के सेवेंटी, करना जरूरी कर देख ले। Equity share of P Q R limited is presently quoted. Sir अभी कितना है? तीन सौ बीस। मैं फिर से बोल रहा हूँ मार्केट प्राइस को मत देखना, अभी क्या प्राइस है प्लीज इसे मत देखना। मार्केट प्राइस छह महीने बाद ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है। सबसे पहली बात कौन सा ऑप्शन है, लिखा है कौन सा ऑप्शन, पुट, और स्ट्राइक प्राइस है थ्री हंड्रेड, मतलब थ्री हंड्रेड से कम होगा तो एक्सरसाइज, ठीक है। और सर यहाँ ऑप्शन रिटर्न लिखा है तो मैंने आपको समझाया, चाहे वो रिटर्न हो चाहे होल्डर हो, वैल्यू एक ही आएगा, ठीक है सर। तो आप किसके एंगल से सोचो, राइटर के एंगल से सोचो, मैं किसके एंगल से, होल्डर के एंगल से सोचो तो भी कोई बात नहीं है। एक सौ अस्सी हुआ तो बताओ ऑप्शन एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा। सर एरो नीचे है मतलब ये पुट ऑप्शन, अगर पुट ऑप्शन है तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट वन। बस मल्टीप्लाई करते जाओगे और आंसर निकाल, आंसर क्या आएगा, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन तीस रुपए। बहुत सारे बच्चों को गलतफहमी के शिकार हो जाते हैं कि ऐसे क्वेश्चन नहीं, खेल खत्म हो जाएगा। कौन कहता है कि नहीं आते, आते हैं भैया, कर लेना। जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं और ऐसे क्वेश्चन में आप गलती करते हो ना, बहुत बड़ी बात है। सर क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाँ टी वाई के एटीन है, पर इसको मैंने आगे करवाया हूँ, तो अब इसको कट कर दीजिए, आगे करवाया हूँ ये वाला क्वेश्चन। सर क्वेश्चन नंबर सेवन एक बार देखिए, क्या देख ले, अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। पर क्वेश्चन नंबर सेवन जैसे ही क्वेश्चन मैंने आगे करवाया हूँ, तो अगर इसको मैं नहीं भी करूँ तो भी चल जाएगा कि हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन जैसा ही हमारे बुक का सेवन जैसा ही क्वेश्चन है तो वो आगे, तो इसको भी मैं कट कर सकता हूँ। यस सर कट कर दीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन मैंने कहा ना मैंने आगे करवाया। क्वेश्चन नंबर एट नहीं करना है, काट दीजिए।
कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग आपके काम का नहीं है, क्यों सर? ये मैं बेसिक कर, बेसिक में मैंने एक लेक्चर नहीं करवाया था, तो बेसिक में कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग करवाया था। कंपाउंडेड एनुअली क्या होता है, कंपाउंडेड कंटिन्यूसली क्या होता है, नेचुरल लॉग क्या होता है, पर हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में कई बार आया है ये कंपाउंडेड कंटिन्यूसली वगैरह, तो इस पे मैं इस पे टाइम ख़राब नहीं करूँगा। ये बेसिक क्लासेस है जो पहले हो जानी थी, पर मैंने क्लास के बीच में कर, तो मैं इसको स्किप करूँ, मैं आगे बढ़। सब कैलकुलेटर वगैरह चलाना सिखाया था आपको। ये लेक, ये चीज़ें आपके काम की नहीं है, प्लीज़ इसको रिवीजन में मत करना भाई, ये हो चुका है, ये बेसिक। सर वो एक क्वेश्चन आप करवाने वाले थे ना, एक्सपेक्टेड वैल्यू वाला, हाँ सर पहले वो करवा दीजिए, वो मेरे पास वीडियो पाउस कर। हाँ ये वाला क्वेश्चन है टी वाई के सिक्स, सॉरी क्वेश्चन नंबर सिक्स है और टी वाई के एटीन। मैंने ऑप्शन स्ट्रेटजी से पहले ये वाला क्वेश्चन मैंने कहा कर लो, वो ज़्यादा है। प्लीज़ ये क्वेश्चन को देख कर जाना, अच्छा क्वेश्चन पढ़े एक बार। लिखा you as a investor, as an investor has purchase four month call option, हमारे काम का चीज़ है call, on equity shares of X limited, और प्रीमियम कितना दिया है दस, ठीक है भाई प्रीमियम गया दस, करंट मार्केट प्राइस हमारे काम का नहीं है, एंड द एक्सरसाइज प्राइस है वन फिफ्टी, ये काम का चीज सर, एक्सरसाइज प्राइस है फाइव वन फिफ्टी, और आपको ऐसा अनुमान है कि शेयर का प्राइस एक सौ बीस से एक सौ नब्बे तक जाएगा, कितना कितना अंतर वो बता देगा, और उसने बता दिया एक सौ बीस भी हो सकता है, एक सौ चालीस भी हो सकता है, एक सौ साठ भी हो सकता है, एक सौ नब्बे। सबसे पहले नंबर पे मांग रहा है expected share price at the end of four. Expected share price का मतलब एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन नहीं मांगा, एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस मतलब सर प्राइस को हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करते जाएँगे तो एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस आ जाएगा, और वो हमने निकाला है, और वो कितना निकाला है एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस निकाला होगा, नहीं निकाला, मैं लिख लेता हूँ। एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस आ गया वन सिक्स पॉइंट फाइव जीरो, यहाँ तक। अब यार इस पॉइंट से बच्चे परेशान हैं, बस इस पॉइंट, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
Sir value of call option निकालना at the end of four month if the exercise price prevails. Sir ये मतलब क्या है? बोला आप वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालो, ठीक है तो हम निकाल लेंगे। बोले नहीं, इसको देख मत देखो, ये भी प्राइस हो जाएगा, ये भी प्राइस हो जाएगा। बोले ये सब प्राइस नहीं चाहिए भाई, हम बता रहे हैं ना क्या प्राइस हो जाएगा। बोले मैच्योरिटी को जो प्राइस होगा ना वो ये नहीं होगा, मैच्योरिटी को जो प्राइस होगा ना वो एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल, मतलब एक्सरसाइज प्राइस होगा, और एक्सरसाइज प्राइस क्या हो जाएगा 150। क्या कहना चाहता वो ये कहना, एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब सर वो ये कहना चाहता है कि आपने जो भी कॉल ऑप्शन खरीदा है उसका मैच्योरिटी डेट को जो प्राइस होगा वो एक्सरसाइज प्राइस के बराबर ही मार्केट प्राइस होगा। मार्केट प्राइस मैच्योरिटी चार महीने बाद क्या होगा? बोले 150 ही होगा। और एक्सरसाइज प्राइस क्या है? वो भी 150 है। तो 150 और 185 मार्केट प्राइस है, डिफरेंस निकालोगे तो जीरो ही आएगा क्योंकि ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करोगे, तो आंसर क्या आएगा? जीरो। प्लीज याद रखना जीरो। हाँ सर एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब क्या होता है? मैच्योरिटी को जो मार्केट प्राइस होगा वो एक्सरसाइज प्राइस के बराबर होगा, तब value of option. Okay sir अगर ऐसा लिखा रहता, बच्चा आपने पूछा भी था, value of call option at the end of four month if the if the expected price prevails, सुनना ध्यान से, अगर एक्सरसाइज की जगह लिखा रहता एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल्स, इसका मतलब मैच्योरिटी को जो प्राइस होगा वो एक्सपेक्टेड प्राइस होगा 160.50। अगर ये शब्द लिखा रहता तो फिर मैं डिफरेंस इन दोनों के बीच में निकाल लेता, एक सौ साठ रुपया पचास पैसे माइनस सिक्स। शब्द देखना कि यहाँ क्या लिखा है, गलती मत कर देना, इंस्टीट्यूट आपके साथ खेल सकता है। ठीक है? और लास्ट में in case the option is held to its maturity what will be the expected, फिर तो इसके हिसाब से कर लो। कौन सा ऑप्शन है? कॉल, यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, दस इंटू पॉइंट फाइव, तीस इंटू पॉइंट वन, चालीस इंटू पॉइंट वन। ठीक है सर, हमको इसका सॉल्यूशन, सॉल्यूशन तो मैंने बनाया नहीं, पर टी वाई के एटीन आप देख सकते हैं क्वेश्चन। ठीक है सर, वापस आते हैं, वापस आ गए हम पार्ट नंबर टू पे। इसका नाम है ऑप्शन है। सर बेसिक करवाया आपने? हाँ बेसिक्स करवाया। अब थोड़ा ऑप्शन स्ट्रेटजी की बात। ऑप्शन स्ट्रेटजी आपके सिलेबस आईसीएआई के मॉड्यूल न्यू AFM की बात, पुराना तो था ही नहीं पहले, अभी भी नहीं है।
हालांकि मैंने थोड़ा बहुत डिस्कस कर लिया था, straddle, strangles, strip, strap, bull, bearish, butterfly, condor, बहुत सारी स्ट्रेटजी है, ये सब मैं नहीं करवा रहा हूँ। हालांकि आपको मैंने अलग से लेक्चर डाल दिया था कि देख लेना अगर आपका ज़्यादा मन करे। पर यार ये स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल से समझाना जरूरी था क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन डाला था, हालांकि आपको नाम नहीं भी पता है तो भी चल जाएगा। और मैंने बोला था यार कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो आप कौन सा ऑप्शन करें, कॉल। और अगर ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम होने वाला है तो कौन सा, पुट। कॉल कब खरीदेंगे, प्राइस बढ़ेगा। पुट कब खरीदेंगे, जब प्राइस कम होगा। सर हमें ऐसा लग रहा है कि मार्केट में कुछ होने वाला, भूचाल आने वाला, मतलब प्राइस गिरने वाला नहीं, वो नहीं मालूम, प्राइस गिर भी सकता है आज से तीन महीने बाद, प्राइस बढ़ भी सकता है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन, कॉल या सर प्राइस पता नहीं है, हाँ पता नहीं है, तो एक काम करो ना सर, कॉल और पुट दोनों खरीद लीजिए, कुछ ना कुछ तो बड़ा होगा। ज्यादा से ज्यादा कॉल और पुट पे क्या जाएगा, प्रीमियम, प्रीमियम ही तो जाएगा। लेकिन प्राइस बढ़ेगा तो बहुत जबरदस्त बढ़ेगा, तो कॉल एक्सरसाइज करेंगे, पुट लैप्स कर देंगे, पुट लैप्स हो जाएगा, कर देंगे। अगर सर प्राइस गिरा तो पुट एक्सरसाइज करेंगे, कॉल लैप्स होता तो ज्यादा से ज्यादा प्रीमियम ही तो जाएगा, लेकिन फायदा तो जबरदस्त कमाएंगे। तो ये स्ट्रेटजी का नाम था। अगर आप एक ही स्ट्राइक प्राइस पे कॉल और पुट दोनों खरीदते तो इसका नाम था स्ट्रैडल्स, और अगर अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पे आप खरीदते तो इसका नाम था स्ट्रैंगल्स, स्ट्रैंगल्स स्ट्रैडल। सर अगर हमको नाम याद नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, ये समझाया था हालांकि मैंने बहुत सारी चीजें, ओके, इस पे क्वेश्चन भी करवाया था, इस पे ये भी क्वेश्चन चल रहा था। अच्छा सर एक आध एग्जाम्पल के थ्रू वो क्वेश्चन के साथ हो जाएगा ज़्यादा अच्छा। आपको सिर्फ एक कॉल और पुट हम दोनों खरीदे। और फिर मैंने कुछ और डिटेल में समझाया था ये, आ, और बच्चों को मज़ा आ रहा था तो और किया था हम लोगों ने। अब हमारे काम की चीज़ करें, मेरे पास क्वेश्चन है, प्लीज़ ये क्वेश्चन देख कर जाना। एक है क्वेश्चन नंबर 26 और एक है क्वेश्चन नंबर 27। हालांकि 26 और 27 एक जैसे क्वेश्चन। 27 है टी वाई के 90, अगर 27 की बात, पर 27 मैंने होमवर्क दे दिया था तो दोनों क्वेश्चन है एक ही है, तो मैं क्या करवा दूंगा, मैं करवा देता हूँ 26, ठीक है। बोले mister P establish the following spread on the Coastal Corporation stock. ठीक है, क्या किया है अब सुनना सर, इन्होंने परचेज किया 3 month call option, call option strike price है 110, तो सर 110 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, और प्रीमियम कितना गया छः रुपया पचास पैसे।
इसके अलावा इन्होंने पुट भी खरीदा, एक्सरसाइज प्राइस कितना, नब्बे। सर नब्बे से नीचे जाएगा तो एक्सरसाइज करेंगे, प्रीमियम कितना गया दस, तो टोटल मिलाकर प्रीमियम कितना गया सोलह रुपये पचास। ठीक, कॉल कब एक्सरसाइज करो, जब प्राइस एक सौ दस से ऊपर जाएगा, और पुट कब एक्सरसाइज करेंगे, जब प्राइस नब्बे से ऊपर जाए, नीचे जाएगा। ठीक है, टोटल कितना गया मेरे पास से सोलह रुपये पचास। और सर करेंटली सौ रुपये का एक शेयर है, ये हमको मतलब नहीं है। और टोटल आपको एक हजार शेयर्स में ट्रेड करना। अब बोले अब बताओ प्रॉफिट और लॉस, अगर शेयर का प्राइस सौ रुपये हो सर, ना तो कॉल एक्सरसाइज होगा, कॉल कब होगा एक सौ दस से ऊपर, ना तो पुट एक्सरसाइज होगा, तो सर दोनों ऑप्शन लैप्स हो जाए। मेरा जो लॉस हुआ वो तो सोलह रुपये पचास पैसे प्रीमियम ही तो गया इंटू वन थाउजेंड शेयर्स, तो सर सोलह हजार पाँच सौ का मुझे क्या हो गया लॉस। ठीक है सर, अगर शेयर का प्राइस सेवेंटी हुआ तो कॉल तो लैप्स हो जाएगा सर, पुट एक्सरसाइज होगा, तो इन दोनों का बीच का डिफरेंस देखो सर बीस रुपए, उसमें से सोलह रुपये पचास पैसे तो प्रीमियम का हो गया, बीस माइनस सोलह रुपये पचास पैसे, सर तीन रुपये पचास पैसे इंटू थाउजेंड, सर तीन हजार पाँच सौ का प्रॉफिट। सर लिखेंगे कैसे, वैसे ही जैसे मैंने लिखा वैसे लिख लोगे। सर अगर शेयर का प्राइस वन थर्टी एट हो गया तो पुट लैप्स हो जाएगा सर, ये एक्सरसाइज हो जाएगा तो वन थर्टी एट माइनस तो दस, तो सर ट्वेंटी एट का फायदा माइनस सोलह रुपये पचास पैसे premium, sir eleven point five zero into one thousand, sir ग्यारह हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट है। सिंपल सिंपल आता है यार, टेंशन मत लो। डेरिवेटिव क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन चाहो तो कैलकुलेटर से कर लीजिए, वीडियो पॉज करके। ट्वेंटी एट मत करना, कितना करोगे ऐसे क्वेश्चन। ट्वेंटी नाइन भी नहीं करोगे तो भी चल जाएगा क्या सर। क्वेश्चन नंबर थर्टी चाहो तो कर लेना, चाहो तो मत करना, वैसे वैसे ही वाला क्वेश्चन है। हालांकि ये आपके आईसीएआई का क्वेश्चन है, टीवाई के जो करवाया वैसे ही क्वेश्चन सिंपल है, हो जाएगा। पता नहीं मुझे नहीं समझ में आता कि एक ही टाइप के क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने क्यों डाल दिया ये। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन करने का बनता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के सिक्स हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है। पढ़े क्या कहानी दे रखा है उन्होंने कि यार ऐसा होगा मार्केट की कहानी से हम क्या खरीद रहे हैं, कॉल और क्या खरीद रहे हैं, पुट।
और कॉल का स्ट्राइक प्राइस कितना? 42। सर 42 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? 2। और सर पुट का एक्सरसाइज प्राइस कितना? 40। सर 40 से कम होगा तो एक्सरसाइज, प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? तो हमारा जा रहा है 1 रुपये। तो टोटल प्रीमियम कितना गया? टोटल प्रीमियम गया 3 रुपये। बोले प्रॉफिट लॉस बताइए अगर शेयर का प्राइस कितना हो जाता है? 43 हो जाता है, तो सर कॉल एक्सरसाइज होगा। डिफरेंस कितना आ गया? 1, प्रीमियम कितना आ गया? 3, तो सर 2 रुपए का लॉस है, कॉल एक्सरसाइज हो जाएगा। अब इंस्टीट्यूट ने यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स कुछ दिया नहीं है तो उसने एज्यूम कर लिया हंड्रेड, हंड्रेड शेयर से मल्टीप्लाई कर लेना। खैर इसको भी मैंने नहीं करवाया। और सर 36 हो गया तो सर 36 हो गया तो ये देखिए रहा 4 रुपए का प्रॉफिट है और 3 रुपए का प्रीमियम हो गया तो 1 रुपए का प्रॉफिट। बस मल्टीप्लाई 100 से कर देना, एज्यूम करना जो डील कर रहा है वो हम 100, ठीक है। सर 1000 भी एज्यूम कर सकते हैं कि करना कर सकते हो, कोई दिक्कत हो नहीं। क्वेश्चन नंबर 33 भी ऐसे ही है, कट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर से ये तो मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। ओके, पार्ट नंबर 3 हमारे ऑप्शन का last part, option pricing and valuation. Sir option pricing क्या है? ऑप्शन प्राइसिंग क्या है, मेरी बात समझो अच्छे से। ऑप्शन प्राइसिंग ये है कि यार अगर हम ऑप्शन खरीदते हैं, ऑप्शन अगर हम खरीदते हैं तो बदले में हमको क्या देना पड़ेगा? प्रीमियम। तो यार ऑप्शन खरीदने पे जो प्रीमियम हम दे रहे हैं वो एक्चुअल में इस पेपर की, पेपर ही तो खरीद रहे, लॉटरी की टिकट। तो जो लॉटरी की टिकट खरीद रहे हो आप और जो उसके लिए पैसा दे रहे हो वो पैसा देने का बनता भी है कि नहीं बनता? इस लॉटरी की टिकट खरीदने से मुझे फ्यूचर में फायदा है कि नहीं है? और जो फायदा है उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे और वही बता देंगे कि यार हम मैक्सिमम प्रीमियम का कितना दे सकते हैं। इट मीन्स हम डिसाइड क्या कर रहे हैं, हम डिसाइड ये कर रहे हैं कि वो जो प्रीमियम देने वाले हैं, जो प्रीमियम आज दे रहे हैं, वो देने का बनता भी है कि नहीं बनता है। और कैसे डिसाइड करेंगे सर? हम वैल्यू निकालेंगे, हमारे ऑप्शन जो पेपर खरीद रहे हैं उसका वैल्यू निकालेंगे और उसके हिसाब से डिसाइड करेंगे। अगर ज्यादा है, अगर प्रीमियम हमसे ज्यादा मांगा जा रहा है तो हम कहेंगे यार ये तो यार महँगा है, ओवर प्राइस्ड है, तो हम नहीं खरीदेंगे। अगर प्रीमियम कम मांगा जा रहा है, जो हमारे हिसाब से बनता है उससे कम मांग रहे हैं, तो हमने हम कहेंगे अंडर प्राइस। तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालेंगे हम लोग और प्रीमियम से कंपैरिजन करेंगे। अगर वैल्यू ज्यादा है तो हम कहेंगे सस्ता है भैया, अंडर प्राइस है, खरीद लो। अगर प्रीमियम का अमाउंट ज्यादा मांगा जा रहा है तो हम कहेंगे महँगा है, हम नहीं। ठीक है, तो टारगेट क्या है, हमें वैल्यू निकालना है और उसका कंपैरिजन किससे करना है, करंट मार्केट से।
अब इसमें तीन चीजें, एक है बाइनोमियल मॉडल, इस पे बवाल मच गया है। बाइनोमियल मॉडल पे इस अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया था, बच्चों की हालत खराब हो गई, मतलब इंस्टीट्यूट को पता ही नहीं कि वो क्या कर रहा है, सच्चाई यही है। पुट कॉल पैरिटी है नहीं, बात ही नहीं करेंगे। बीएसएम हमको करना पड़ेगा, ब्लैक सोल्स मॉडल बीएसएम करना पड़ेगा, करके जाना। छोड़ के जाते हो यार, समझ में नहीं आता क्यों छोड़ के जाते हो, सिंपल है यार, इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो सर बाइनोमियल कर, सर तीनों मॉडल से ऑप्शन का वैल्यू अलग अलग आए। तो बाइनोमियल मॉडल की बात करते हैं, एज पर बाइनो बाइनोमियल मॉडल क्या एज्यूम, एज्यूम क्या करता है, एज्यूम करता है कि मैच्योरिटी पर दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। यही क्या है binomial, only two possible price हो सकते हैं, एज्यूम है, इस पे कुछ if and but नहीं चलेगा, दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। और बाइनोमियल मॉडल के अंदर तीन approaches, risk neutral probability approach, delta hedging और replicating portfolio approach. Replicating portfolio approach मैं नहीं करवा रहा हूं, इससे क्वेश्चन आया नहीं, हालाँकि मैंने क्लास में करवाया होगा तो आप कर लीजिए, और करवाया ही होगा। डेल्टा हेजिंग का एक ही क्वेश्चन है और जितने भी क्वेश्चन है वो किसके, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच। खास बात यह है कि तीनों से आंसर एक ही है। अब यहाँ क्या समस्या, यहाँ समस्या ये आई कि कुछ बच्चों का ये कहना है कि सर मान लो सिर्फ बोला कि बाइनोमियल मॉडल से क्वेश्चन बनाइए, तो रिस्क न्यूट्रल से बनाएँगे कि डेल्टा हेजिंग से बनाएँगे कि रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच से बनाएँगे। तो मैंने आपको कहा था कि अगर सिर्फ बाइनोमियल बोलता है तो क्योंकि ये सबसे आसान है तो आप रिस्क न्यूट्रल से बना लेना। बाइनोमियल का मतलब रिस्क न्यूट्रल, और सच्चाई यही है। इस बार जो आईसीएआई ने पेपर सेट किया था उसने सिंपल क्वेश्चन दिया था और बोला था calculate value of option as per risk neutral probability approach as per binomial model. अब दिक्कत सर आप ही तो बोल रहे थे कि बाइनोमियल मतलब रिस्क न्यूट्रल, अब इंस्टीट्यूट क्या पूछ रहा है as per binomial model as per risk neutral. तो भाई साहब फिर क्या है, फिर कुछ नहीं है। रिस्क न्यूट्रल अलग से पूछा तो रिस्क न्यूट्रल से जैसा कर रहे करेंगे, और एज पर बाइनोमियल बोला है तो अब क्या करें, रिस्क न्यूट्रल तो पहले ही कर चुके हैं तो फिर डेल्टा हेजिंग से कर लेना। बच्चों ने ऐसा किया है, अब वो सजेस्टेड जब आएगा तभी मैं कुछ बोलूंगा, इस मैटर पे मैं एक शब्द भी नहीं बोलना चाहता कि क्या होगा। खैर वो क्वेश्चन मैं करवाऊंगा बाद में, अलग से पेपर में करवा दूंगा, ठीक है। तो सर सबसे पहले बात किसकी करें, रिस्क न्यूट्रल। रिस्क न्यूट्रल में सबसे पहले प्रोबेबिलिटी का formula P R minus D U minus D और फिर बाइनोमियल। सर ये समझाओगे क्या ये फॉर्मूला, इसको अभी इग्नोर कर देते, पहले एक एग्जांपल करते। एग्जाम्पल एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, बिल्कुल ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं करवा रहा हूँ। क्वेश्चन आपको ऐसे ही देगा, कहेगा करंट मार्केट प्राइस है 500, ठीक है भैया, एक्सरसाइज प्राइस है 510, ओके, पीरियड है 1 ईयर, रिस्क फ्री रेट है 10%। बोले मैच्योरिटी को दो ही पॉसिबल प्राइस है, कितना कितना हो सकता है, 600 भी हो सकता है, 400, प्राइस बढ़ भी सकता, प्राइस कम भी हो सकता। अब यह प्रोबेबिलिटी क्या, 600 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है और 400 होने की क्या प्रोबेबिलिटी, काश हमको पता लग जाए तो। हमने क्या किया, हमने आ, एक बात अच्छे से बता दूँ मैं, जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि इस रिवीजन क्लास को देख के हमें समझ में आएगा, कुछ समझ में नहीं आने अगर आप पहली बार कर रहे हैं। It means हमने क्लास नहीं किया सर और ये रिवीजन देख रहे हैं और हो जाएगा कि बिल्कुल नहीं होगा। उसके लिए मेरे पुराने वीडियो डले हुए हैं, आठ आठ घंटे का मैंने डेरिवेटिव करवाया, नौ नौ घंटे में रिवीजन करवाया हूँ, उससे उसको देख लो, उससे समझ में जाएगा। यहाँ समझ में नहीं आएगा। यहाँ मैं उन बच्चों के लिए मेहनत कर रहा हूँ जो ऑलरेडी क्लास ले चुके हैं, जिन्होंने डेरिवेटिव कंप्लीट किया, वो बस रिवीजन कर। मुझे एक्चुअल में क्या निकालना, मुझे ये निकालना है कि यार फ्यूचर में कितने प्राइस हो सकते हैं एक साल बाद, दो प्राइस, या तो 600 या तो 400। तो मैं ये पता करने की कोशिश कर रहा हूँ कि 600 होने की क्या प्रोबेबिलिटी और 400 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। और ये जो निकलता है ये प्रोबेबिलिटी हमारे हिसाब से नहीं निकलेगा कि यार हम सोच रहे हैं कि मार्केट बूम होगा, आपके सोचने से कुछ नहीं होगा। यहाँ जो प्रोबेबिलिटी निकलेगा उसका नाम है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। उसका formula R minus D U minus D. Sir R क्या है? आर का मतलब होता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो सर इसको वन प्लस are बोल सकते हैं कि आप बोल सकते हो आई सी ए I R लिखता तो हम भी आर लिखेंगे। दस परसेंट है तो मैंने क्या लिख दिया वन पॉइंट वन। सर you क्या है? यू, यू का मतलब है कि आज प्राइस कितना है 500, कितना हो सकता है एक साल बाद 600, तो कितने टाइम से ज्यादा, टाइम से निकाल रहा हूँ टाइम, 600 डिवाइडेड बाय पाँच, सर वन पॉइंट टू। और सर और कितना हो सकता है 400, टाइम से निकाल सकते हो सर 400 डिवाइड आज के प्राइस से फ्यूचर का प्राइस कितना टाइम्स, सर पॉइंट एट। बस अब पी का फॉर्मूला लगाएँ, R minus D U minus D, और उससे आपने निकाला प्रोबेबिलिटी पॉइंट सेवन फाइव। और ये प्रोबेबिलिटी कभी भी किसकी निकलेगी, मैक्सिमम प्राइस। सर ये फॉर्मूले का डेरिवेशन और लॉजिक वो यहाँ सब कुछ समझाया था, ये सब समझाया हुआ है, पर अभी नहीं समझा सकता। जिसको अभी भी यार समझना है तो वो लेक्चर देखे। ये फॉर्मूला रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी का आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप रिवीजन देख रहे हो, अगर आपको लॉजिक पता है तो लॉजिक मैंने ऐसे समझा।
ठीक है, तो थोड़ा सा लॉजिक समझा दो ना, काम आएगा। बेटे लॉजिक कुछ है नहीं, सिंपल है यार। आज शेयर का प्राइस 500 है, ठीक है, अगर बैंक में जमा करेंगे तो 10% बढ़ के मिलेगा, 500 इंटू 1.10 बैंक में जमा करेंगे। शेयर मार्केट में लगाएँगे तो शेयर का प्राइस 600 भी हो सकता है, शेयर का प्राइस 400 भी हो सकता है। इस बात की प्रोबेबिलिटी, मैं इन दोनों को इक्वल करना चाहता हूँ। सर ये तो रिस्क फ्री है, तो मैं कहता हूँ ये भी रिस्क फ्री है, मैं रिस्क न्यूट्रल मान के चल रहा हूँ, ये भी रिस्क फ्री, ये भी रिस्क फ्री, और इस हिसाब से मैं प्रोबेबिलिटी निकालनी। ठीक, तो ये फॉर्मूला डिराइव हुआ था और उससे हमने निकाला, तो क्या आया 0.7। अब वैल्यू निकालना, तो ये 0.75 है तो ये क्या आएगा 0.25, दैट्स इट। अब वैल्यू निकालना तो बड़ा आसान है, 510 कॉल ऑप्शन है तो सर यहाँ 90 का पे ऑफ और यहाँ जीरो का 90 इंटू 0.75 एक्सपेक्टेड वैल्यू आ जाएगा। ये मैंने बाइनोमियल ट्री भी बनाया, इसको बोलते हैं बाइनोमियल ट्री। आज शेयर का प्राइस कितना 500, 600 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है। यहाँ का पे ऑफ 90, इसको बोलते हैं सी यू, और यहाँ का पे ऑफ 0, इसको बोलते हैं सी डी। इस प्रोबेबिलिटी को बोलते हैं पी और इसको बोलते हैं 1 माइनस पी। पर ये जो निकलेगा ये क्या निकलेगा, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट। पर प्रीमियम तो आज देना है, तो उसका मैं क्या करूँगा, प्रेजेंट वैल्यू। फॉर्मूला देखो, सी you, sir C you को मल्टीप्लाई किससे कर दिया, पी से, और सी डी को मल्टीप्लाई कर किससे किया, 1 माइनस, और डिवाइडेड बाय कैपिटल आर कर दिया, तो this is value of option as per binomial. ठीक है, फिर वो देखेंगे, फिर आएगा क्या, अभी एक साल ना होकर क्या आ जाएगा कि छह महीने बाद प्राइस हो सकता है, तो फिर रेट को हम आधा कर देंगे, 10% की जगह 5% कर देंगे। ओके, अब कभी-कभी क्या आएगा, कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग आ सकता है। ये कंपाउंडेड सेमी एनुअली नहीं आता है, टाइम पास नहीं करेंगे। ओके सर, सर नहीं आता तो पढ़ाए क्यों बेटे, काम आएगा। आ गया ना तो जिन्होंने क्लास किया है उनकी लॉटरी लग जाएगी। और सर कंपाउंडेड एनुअली इफेक्टिव, इस पे भी मत जाओ अभी, इस पे भी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे कंटिन्यूअसली कंपाउंड। ठीक है, ओके। सबसे पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा, R. Sir rate of interest तो 8% है, पर कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग दे रखा है ना, पहले तो 6 महीने का, तो सर 6 महीने का हो गया 4%। कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग दिया है तो ई यूज करें, एक्सपोनेंशियल 0.04, और 0.04 का वैल्यू कैसे निकालते हैं sir, 0.04 divided by 4096 plus 1 और इंटू इक्वल टू 12 बार कर लेंगे तो ये आ जाएगा। पर ये क्या आ गया, यही तो चाहिए, इसको बोल रहा हूँ मैं ई पावर आर टी, और यू और डी तो आप निकाल ही लोगे, बस मतलब इसमें अंतर क्या है, आर माइनस डी की जगह मैंने क्या किया, E power R T minus D U minus D, तो उससे क्या निकल जाएगा, प्रोबेबिलिटी। ठीक है, और बस यहाँ प्रोबेबिलिटी लिख देंगे, ये तो आप कर ही सकते हो और आंसर आ जाएगा।
ओके, वैल्यू ऑफ पुट ये भी आराम से हो जाएगा। वैल्यू पुट मुझे नहीं समझाना, मैं सीधा क्वेश्चन तरफ, सीधा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन कर रहे हैं हम लोग। और सर ये मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि यस टी वाई के ट्वेंटी फोर, टी वाई के ट्वेंटी फोर पढ़े। अभी शेयर का प्राइस कितना, चार सौ बीस, टोटल पीरियड है थ्री मंथ, शेयर का प्राइस फाइव हंड्रेड भी हो सकता है, फोर हंड्रेड भी हो सकता है, और आर दे रखा कितना, आठ परसेंट पर एनम। तो तीन महीने का निकाल लेंगे। चेक करो क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है, इधर तो नहीं लिखा है पर यहाँ वैल्यू अगर दिया है तो आपको कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग ही कैसे आएगा, E point zero eight into three by twelve करोगे तो ये आएगा ई पॉइंट जीरो टू और वैल्यू दिया हुआ है। अब बचा क्या, यू, यू कैसे निकलेगा सर, पाँच सौ डिवाइडेड बाय चार सौ बीस, one point one nine zero five, इस तरह से आप काम कर लो। मेरे ख्याल से बच्चों को मैंने होमवर्क दे दिया था और उन्होंने कर भी लिया था। ये बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन था, कर लोगे, इस कर लेना, कॉपी में बना लेना। क्वेश्चन नंबर टेन रिपीट क्वेश्चन है, नहीं भी करोगे तो चलेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन इंपॉर्टेंट है सर, हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है, मॉड्यूल का क्वेश्चन है। पढ़े लिखा, Sumana wanted to buy shares of E I L which has चार सौ ग्यारह से चार सौ पंचा, पाँच सौ, फाइव नाइन्टी टू प्राइस हो सकता एक महीने बाद, एक महीने प्रेजेंट प्राइस पर शेयर है फोर ट्वेंटी। उसके ब्रोकर ने इन्फॉर्म किया कि प्राइस जो है वो फाइव ट्वेंटी तक जा सकता है बढ़ के with in a month, but इसलिए वो वन मंथ कॉल ऑप्शन को तैयार। In order to be prudent in buying the call, the share price should be more than or at least, भाई पाँच सौ बाईस या उससे ज्यादा होना चाहिए। It means ये एक्सरसाइज प्राइस बताने की कोशिश कर रहा है कि शेयर का प्राइस पाँच सौ बाईस या उससे ज्यादा होना चाहिए, पर वो अभी तक कंफर्म एश्योरेंस नहीं दे पा। मांग क्या रहा है, प्रोबेबिलिटी नहीं मालूम है कि पाँच सौ बयानवे होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। हम पाँच सौ बयानवे मतलब वो पी पूछ रहा है सर, यस पी पूछ रहा है, और आपको उन्होंने तो सर ठीक है, सबसे पहले आर चाहिए, क्या कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग है, यस। अब दिक्कत क्या है, बच्चों का कहना है sir three point six zero percent risk free rate है, ये वन मंथ का है कि पर एनम का? वैसे तो हम पर एनम लेते हैं, लेकिन यार सर कुछ नहीं लिखा तो पर एनम, तो सर ये पर एनम है तो फिर वन मंथ का निकालना पड़ेगा। सुनो, ये दिया और साथ में वैल्यू भी पॉइंट जीरो थ्री सिक्स की दिया है, इसका मतलब ये वन मंथ का ही रेट होगा। कैसे पता लग रहा है? वैसे कुछ नहीं दिया तो मैं व-, इसको पर एनम मानता, लेकिन यार वैल्यू भी तो दिया है ना, इसलिए मैं इसको वन मंथ का ही रेट मान।
तो सर ये आ गया 1.037, 592 डिवाइडेड बाय 421 किया तो ये आ गया यू और ये डी, और इससे हमने प्रोबेबिलिटी निकाल लिया कि 592 होने की क्या प्रोबेबिलिटी। ठीक, क्वेश्चन नंबर 12 मत करना, हमारे आईसीएआई का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 10 है two period binomial model. Two period binomial, two period binomial model, sir ये है क्या? हमने डिस्कशन किया था कि यार टोटल, मान लो टोटल पीरियड है एक साल, तो हमारा ये कहना था कि यार एक साल में के एंड में हम दो पॉसिबल प्राइस हो सकती है, क्योंकि हम एक साल बाद एक्सरसाइज करेंगे तो हम ये देखेंगे क्या प्राइस बढ़ने की क्या प्रोबेबिलिटी है, प्राइस कम होने की क्या प्रोबेबिलिटी। लेकिन बात है अमेरिकन ऑप्शन, अगर अमेरिकन ऑप्शन होता कि तो क्या बीच में भी एक्सरसाइज किया जा सकता है? हाँ, तो फिर आप सीधा लास्ट का क्यों देख रहे हो? आप वैल्यू ये मान के चल रहे हो कि सिर्फ लास्ट में ही एक्सरसाइज किया जा सकता है, जो कि यूरोपियन ऑप्शन में चल जाएगा, पर अमेरिकन ऑप्शन में तो बीच में भी तो एक्सरसाइज कर सकते हो ना। मान लो हमारा दिल किया कि छह महीने बाद एक्सरसाइज करना है, तो छह महीने बाद भी तो दो पॉसिबल प्राइस हो सकता है। मतलब टोटल पीरियड कितना है? एक साल। हम ये सोच रहे हैं कि माँ छह महीने बाद एक बार चेक करेंगे, मजा आया तो ठीक, नहीं तो एक साल बाद में चले जाएँगे। It means ऐसा भी तो हो सकता है। सर हम तीन तीन महीने का भी तो सोच सकते, सोच सकते, इसको बोलते हैं मल्टी पीरियड बाइनोमियल मॉडल। बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा, इसलिए two period binomial, two period binomial model में टोटल ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट जितना भी पीरियड है उसको दो पार्ट में बांट देंगे, और हम ये काम करेंगे, ये सोचेंगे कि अगर यार हम छह महीने बाद एक बार क्रॉस चेक करेंगे, अगर हमें ज्यादा फायदा दिया तो हम वही एक्सरसाइज करेंगे, नहीं हुआ तो हम आगे बढ़ जाएंगे। और इस पे एक एग्जाम्पल लिया था, एग्जाम्पल नंबर 10 अच्छा है, अमेरिकन और यूरोपियन दोनों से करवाया हूं, पर हमारे काम का सिर्फ अमेरिकन है, तो अमे-, अमेरिकन की पढ़े। Yes, the stock of a company is currently, sir आज प्राइस कितना 150, ठीक है सर, 10% से नेक्स्ट 1 ईयर में 10% ऊपर भी हो सकता, 10% नीचे भी हो सकता, और उसके अगले साल 15% ऊपर भी हो सकता, 15% नीचे भी हो सकता है, और रिस्क फ्री रेट है 6%, और आपको निकालना है टू स्टेप बाइनोमियल मॉडल से American put option on the, American की बात हो रही, मैं यूरोपियन की बात नहीं। जब भी ऐसा बोलेगा ना टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल, तो आपको सबसे पहला काम है कि बाइनोमियल ट्री बनाओ।
बाइनोमियल। अभी शेयर का प्राइस कितना, 150। एक साल बाद क्या हो सकता है सर, 150 प्लस 10 परसेंट 165 भी हो सकता है और गिर के 135 भी। फिर 160 से 15% ऊपर हो सकता है, 15% नीचे हो सकता है, 135 से 15% ऊपर हो सकता है, 15। पहले ये एक बना लो, सर बना लिया। अब काम क्या करोगे, काम ये करोगे, सबसे पहला काम प्रोबेबिलिटी निकालो। ओके, प्रोबेबिलिटी, इसको मैंने नाम दिया नोड ए, इसको नाम दिया नोड बी और इसको नाम दिया नोड सी। चाहो तो इसको भी नोड ई एफ जी जो लिखना लिख दो, पर ये तीन नोड हमको जरूरत है। सबसे पहले प्रोबेबिलिटी निकालोगे कि 165 होने की क्या प्रोबेबिलिटी और 135 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है और कौन सी प्रोबेबिलिटी निकलेगी, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। और आर हमको मालूम है, you simple है, 10% से ऊपर होगा तो 1.10, 10% से नीचे होगा तो ये आ गया 0.8। ये किसके लिए निकाला मैंने, नोड ए के लिए। तो भाई ये अगर 0.8 हो गया तो ये क्या हो जाएगा, 0.2। अगली बार यू कितना आएगा सर, 15% से ऊपर हो रहा तो 1.15 और 15% से नीचे हो रहा तो 0.85 और यहाँ प्रोबेबिलिटी निकली 0.7, किस पे, नोड बी, 0.7, 0.3। और सर इधर, इधर भी सोचो ना, 15% तो 1.15 ही आएगा, मतलब सर यहाँ प्रोबेबिलिटी सेम ही आएगी। पहला काम क्या किया सर, बाइनोमियल ट्री बनाया। दूसरा काम क्या किया सर, दूसरा काम हम लोगों ने प्रोबेबिलिटी बनाया, बाइनोमियल ट्री सबसे पहले, और दूसरा हमने रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकाल ली, यहाँ तक ठीक है। तीसरा काम है कभी भी बाइनोमियल ट्री में बैकवर्ड कैलकुलेशन हो, जितना भी डिसीजन ट्री है उसमें बैकवर्ड कैलकुलेशन होगा। ये मैंने आपको कैपिटल बजटिंग में भी करवाया हूँ रियल ऑप्शन, तो कैपिटल बजटिंग में भी रियल ऑप्शन करवाया, रियल ऑप्शन बोल दो आपको या फिर टाइप, ठीक है सर, ठीक, बाद में देखिए। ओके सर, डिसीजन ट्री करवाया था, डिसीजन ट्री में करवाया, बैकवर्ड कैलकुलेशन होगा जितना भी ट्री है। अब यार अब क्या करना है सर, अब यार ये देखो एक्सरसाइज प्राइस कितना 170, अगर 189 हुआ तो पे ऑफ निकालो sir zero, sir 140, sir exercise हो जाएगा 170 माइनस 140 29.2, सर 170 माइनस 155 सर 14.75, और यहाँ के 170 माइनस 114 सर 55.25, यहाँ तक ठीक है। अब यहाँ, यहाँ अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, कहता हूँ यार मैं यहाँ खड़ा हूँ एक साल में, तो मैं सोच रहा हूँ आगे क्या हो सकता, आगे मैं यहाँ खड़ा होकर आगे का अनुमान लगा रहा हूँ सर जीरो भी मिल सकता है, 29.75 भी मिल सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी पता है, और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालूँगा और जो आया 8.42, मैं यहाँ खड़ा होकर सोच रहा हूँ अगर अब मैं आगे जाता हूँ तो मुझे जो मिलने वाला है उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला 8.42, और मैं आज ही एक्सरसाइज करूँ तो मेरा आंसर कितना आ रहा है, पांच रुपए, एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर। यहाँ मुझे ये डिसीजन लेना है कि मुझे आगे जाना चाहिए, आगे जाना चाहिए, यहीं एक्सरसाइज करना चाहिए। सुनना ध्यान से, कोई मुझसे ये पेपर खरीदने को तैयार है, ऑप्शन, ये पेपर, ये लॉटरी की टिकट, मैं सोच रहा हूँ यार सुनो यार, अब भी कितने में बेचोगे, सामने वाला पूछ रहा हूँ। मैंने कहा भैया अभी की अभी एक्सरसाइज करूँगा तो पाँच रुपए। तो बोले पाँच रुपए। मैंने कहा नहीं, एक साल और बाकी है, और मेरे अनुमान से ये भी प्राइस हो सकता है, ये भी प्राइस हो सकता है, उस हिसाब से अगर मैं वैल्यू निकालूं तो 8.42, तो मेरे लिए इस पेपर की वैल्यू 8.42 है। सर ये पक्का है कि हाँ ना बेटे, रिस्क नहीं है, रिस्क न्यूट्रल है, रिस्क न्यूट्रल, रिस्क नहीं है, ठीक है। तो बताओ मैं ये पेपर कितने में बेचूं? आज एक्सरसाइज करूँ तो सिर्फ पांच रुपए, पर मैं आज पांच, आज एक्सरसाइज करूँ ही क्यों? क्योंकि मुझे आगे फायदा है। तो it means कोई मुझसे पेपर मांगने आएगा ना लॉटरी की टिकट, तो मैं 8.42 से कम का नहीं बेचूँगा। It means इस पेपर की वैल्यू मेरे लिए क्या है? मेरे लिए है 8.42, which ever is higher, ठीक है। ऐसे ये भी किया, मल्टीप्लाई किया, और यहाँ जब मल्टीप्लाई किया तो मतलब, मतलब सर आप हर नोट के लिए वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालोगे, हाँ, और उसको कंपैरिजन किससे करूँगा सर? उसको कंपैरिजन करोगे ग्रॉस पे ऑफ से, और जो भी हायर होगा वो मेरा वैल्यू ऑफ ऑप्शन होगा, ठीक है। तो पहले प्रोबेबिलिटी अब देखते हैं। सबसे पहले हमने निकाला क्या 8.42, और क्या है ग्रॉस पे ऑफ कितना आया था 5, इसमें से जो भी हायर है वो कितना था 8 point, this is value of. ठीक, हमने नोट सी के भी लिए निकाला, उसका प्रेजेंट वैल्यू आया था 25.38, यहाँ आया था 25.38, जबकि आज एक्सरसाइज करूँ तो 35, तो मैं आगे जाऊँ क्यों भैया, आज ही तो 35 है, तो 35 हमारे, हमारे लिए हायर वैल्यू कितना है 35। अब 8.42 अगर मैं कहूँ इस नोट पे मेरे लिए वैल्यू कितना है 8.42 और इस नोट पे 35, तो मैं इस नोट के लिए वैल्यू निकाल रहा हूँ, मैं यहाँ खड़ा हूँ। मैंने कहा भाई अगर 165 होता है तो मेरा ऑप्शन बिक जाएगा 8.42 का, क्यों? क्योंकि कोई भी मांगेगा तो मैं 5 का थोड़ी दूँगा, 8.42 तो मिल जाएगा। अगर 135 होता है तो मेरा 35 तो वैसे भी मिलने वाला, तो 8.42 का भी फायदा हो सकता है कब, एक साल बाद उसकी प्रोबेबिलिटी 0.8, और सर 35 का भी फायदा हो सकता है उसकी प्रोबेबिलिटी 0.2, और उसका मैंने प्रेजेंट वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू किया तो ये आ गया वैल्यू ऑफ ऑप्शन 12.96। ये वैल्यू कहाँ की आई, सर यहाँ वैल्यू आई 12.96, मतलब मैं इसके लिए प्रीमियम कितना दे सकता हूँ 12.96 अगर आगे जाता हूँ तो। पर भाई साहब 170 माइनस अभी की अभी एक्सरसाइज करूँ तो 20 का फायदा है ना, तो मैं 20 भी दे सकता हूँ, 20 से ज्यादा नहीं दूँगा। This is value of option. Answer क्या जाएगा, value of option is equal to 20। ठीक। और सर यूरोपियन होता तो बीच का झंझट ही नहीं था, बात ही खत्म हो गई। तो यूरोपियन मान के मत करना, मैंने यूरोपियन मान के करवाया हूँ, बच्चों ने जिद किया था तो पर ज़रूरत। टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल के विषय में मैंने लिखवा भी दिया है। चले क्वेश्चन बनाए, टाइम खराब नहीं कर। Question number 14, T Y K 23, okay T Y K 23 पढ़े। लिखा consider 2 year call option, call option strike price कितना 50, 50 से ऊपर होगा तो एक्सेस, और मार्केट प्राइस भी कितना दिया है 50, ठीक है। टू पीरियड, टू ईयर है मतलब 1 ईयर 1 ईयर लेना पड़ेगा, ठीक है। 2 period of 1 year and each year price 20% से ऊपर होगा और 20% से नीचे, 20 20 20 20 ऐसे करके। और रिस्क फ्री रेट कितना है 6। Using binomial model calculate the probability of price moving up और डाउन एंड आल्सो ड्रॉ। और ठीक, तो सबसे पहले यहाँ कितना प्राइस है 50, 20% से ऊपर 20% से नीचे, फिर 20% से ऊपर 20% से नीचे 20%। सर इस 48 को अलग-अलग कर सकते हो कि अलग-अलग भी लिख सकते हो, आईसीआई ऐसा एरो बना देता तो दिक्कत नहीं होनी। डाउन होगा 20 से 48 और यहाँ भी अप होगा तो 48। पहला काम क्या करना था सर, पहला काम हमको बाइनोमियल ट्री बनाना था, ये बना लिया। प्लीज ये बनाना है एग्जाम में, आप ये नहीं सोच सकते हो कि नहीं बनाएँगे तो चलेगा, बनाना है नंबर कटेगा। ठीक है सर, आगे बढ़े। दूसरा निकालना रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। क्या हमको आर मालूम है? यस। क्या हमको यू मालूम है? यस, 1.20। और क्या डी भी मालूम है? यस, पॉइंट। और इसके लिए भी यू उतना ही आएगा, डी उतना आएगा, यू उतना आएगा, तो एक ही बार प्रोबेबिलिटी निकाल लो, काम खत्म हो जाएगा। ये मैंने आपसे डिस्कस किया। और प्रोबेबिलिटी आ गया 0.6, और ये प्रोबेबिलिटी कभी भी प्राइस बढ़ने की प्रोबेबिलिटी, और ये 0.35, ये 0.65, ये 0.35, ये लिख लिया। इसके बाद मैंने कहा बैक कैलकुलेशन 72, 50 से ऊपर से 22 का फायदा क्रॉस पे हो, इधर लैप्स इधर भी लैप्स, दिस इंटू प्रोबेबिलिटी इस इंटू, तो ये आ गया कितना 13.4। आगे जाता हूं तो उसका प्रेजेंट वैल्यू है 13.49, और जबकि यही एक्सरसाइज कर लेता हूं तो 10, तो मेरे लिए वैल्यू ऑप्शन, ऑप्शन आ गया 13, और यहाँ 0 और यहाँ भी लैप्स 0 0, तो यहाँ 0 ही लेना। और 13.49 into point six five zero into point three five divided by one point zero six करोगे, फाइनल आंसर आ जाए।
ओके सर, हो जाएगा, ये हो जाएगा ना भाई, जानता हूँ। ये एग्जाम का क्वेश्चन था और मुझे ऐसा लगता है आसानी से बना कुछ नहीं है, मैंने बनवाया है, प्लीज़ देख लेना, मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत। ओके सब बन जाएगा। हाँ, टू पीरियड बाइनोमियल में और क्वेश्चन ना तो भी चले। अब बात किसकी होगी, एक डेल्टा हेजिंग है जो मुझे करवाना है, वो डेल्टा हेजिंग करवा देता हूँ। उसमें एक मिस्टर दयाल वाला क्वेश्चन है जो आपके मॉड्यूल में डला हुआ है। ठीक है सर, दो मिनट का ब्रेक लेता हूँ, आपके लिए तो नहीं है। और उसके बाद हम क्या क्या बचा है अब हमारा ऑप्शंस, एक तो बचा हुआ है ये डेल्टा हेजिंग और उसके बाद बी एस। चलो जी, डेल्टा हेजिंग में क्या होता है देखते हैं। रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी तो हो गया। एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल से बात करें। सर डेल्टा क्या होता है, डेल्टा होता क्या है सर, वो मैं आपको समझ, पहले करंट मार्केट प्राइस दिया 450, एक्सरसाइज प्राइस है चार सौ फोर एटी फाइव। सर ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है कॉल, मतलब 485 से ऊपर तो एक्सरसाइज पीरियड है 1 ईयर और रिस्क फ्री रेट दे रखा और मैक्सिमम और मिनिमम प्राइस दे रखा 385। डेल्टा क्या होता है सर? डेल्टा ये होता है कि प्राइस बढ़ने से, कॉल ऑप्शन है, प्राइस बढ़ने से ऑप्शन का वैल्यू भी तो बढ़ता है। हाँ सर, तो चेंज इन ऑप्शन का वैल्यू बाइनोमियल ये बनाया सर। 1000 है प्राइस, अगर 1200 हुआ तो क्या ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, तो ऑप्शन का वैल्यू कितना है 100। और सर प्राइस 800 होगा तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, ऑप्शन का वैल्यू कितना है 0। तो बताओ प्राइस में कितना चेंज हुआ, 400। मैच्योरिटी पे प्राइस में कितना चेंज हो सकता है सर, 400। डिफरेंस कितना आ सकता है 400, उसकी वजह से ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज हो रहा है 100। तो डेल्टा क्या हुआ, 100 डिवाइडेड बाय 400। हालाँकि अभी डेल्टा गामा थीटा ये सब डिटेल है, पर एक अभी आइडिया ले लिया कि ऑप्शन की वैल्यू चेंज होने से नहीं, शेयर का प्राइस चेंज होने पर ऑप्शन का वैल्यू कितना चेंज होगा और कितना आया point two. Point two five का मतलब क्या हुआ सर? पॉइंट टू फाइव का मतलब हुआ कि अगर एक रुपया शेयर के प्राइस में चेंज होता तो ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज होता है, पॉइंट टू फाइव पैसा। ठीक है सर, ये डेल्टा हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा मैं डिटेल में डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, ज़रूरत भी नहीं।
और जैसे ही आया तो आपको करना क्या होता है कि आपको एक पोर्टफोलियो बनाना होता है। It means आप क्या करोगे, आप राइट करोगे वन कॉल। सर राइट ही करेंगे कि राइट ही करना पड़ेगा? बहुत सारे बच्चे बोलते सर राइट क्यों करेंगे, हम बाई भी कर सकते हैं, वैसे भी करवा सकता हूँ, करवाया भी हूँ, मतलब नहीं है ना भाई। रिवीजन है, आईसीआई ने राइट ही लिया है। पहले डेल्टा निकाला, डेल्टा निकाल सकते हैं सर। डेल्टा कैसे निकालोगे? फॉर्मूला से, ये एस वन एस टू हो गया, yes, C one C two, C one C two हो गया, एस वन एस टू हो गया, ठीक है सर, डेल्टा निकल गया पॉइंट टू फाइव। हमने राइट किया है वन कॉल, किस बात का डर, राइट किया है वन कॉल। सर शेयर का प्राइस कम हुआ तो ठीक है, शेयर का प्राइस बढ़ गया तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, अगर सामने वाला एक्सरसाइज करेगा तो उसको फायदा हो जाएगा, सर हमको देना पड़ेगा। हमें किस बात का डर? सर हमें इस बात का डर है कहीं शेयर का प्राइस बढ़ ना जाए, क्योंकि हमने राइट किया, हम राइटर है, राइटर। इस बात का डर है कि कहीं शेयर का प्राइस बढ़ ना जाए, तो भैया एक काम करो ना, जिस बात का डर है वही काम करके रख लो। इस बात का डर है कहीं शेयर का प्राइस बढ़ ना जाए, चलो ना यार शेयर ही खरीद के रख लो, पर शेयर कितना खरीदना है आपको? पॉइंट टू फाइव शेयर। अच्छा सर, जब भी पहला डेल्टा हेजिंग में सबसे पहले डेल्टा निकालिए और फिर एक पोर्टफोलियो बनाइए जिसमें आप राइट करोगे वन कॉल और उसको हेज करना है। तो हेज करने के लिए किस बात का डर है, क्योंकि आपने राइट किया कहीं शेयर का प्राइस बढ़ना जाए, तो उसके लिए आपने पॉइंट टू फाइव शेयर खरीद के रख लिया। उसके बाद आप क्या करोगे, कैश इनफ्लो निकालोगे मैच्योरिटी को, चाहे शेयर का प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड हो चाहे शेयर का प्राइस एट हंड्रेड हो, कैश इनफ्लो एक जैसा आए। अगर ट्वेल्व हंड्रेड होता है तो क्या सामने वाला कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेगा? यस, और हमें सौ रुपए देना पड़ेगा। पर क्योंकि हमने शेयर खरीद के रखा है तो हमारा शेयर बारह सौ रुपए का है, पर हमारे पास शेयर कितना, पॉइंट टू फाइव शेयर, तो हम बेचेंगे तो तीन सौ रुपये मिलेगा, मतलब एक साल बाद हमें दो सौ रुपये मिलने वाले। और सर शेयर का प्राइस एट हंड्रेड, ये आपको निकाल कर दिखाना पड़ेगा। अगर शेयर का प्राइस सर एट हंड्रेड है तो कॉल लैप्स हो जाएगा, आठ सौ रुपये का into point two five share, sir दो सौ रुपये का हमें मिलेगा। It means क्या ये पक्का है कि मैच्योरिटी को हमें टू हंड्रेड मिलेगा? यस। चलो, पर सर आज शेयर तो खरीदना पड़ेगा, आज पैसा जाएगा और फ्यूचर में पैसा आएगा, तो जो डिफरेंस है सर आज तो ज्यादा जाएगा, तो जो ज्यादा जाएगा ना भाई वो अपनी जेब से खर्च मत करो, वो ऑप्शन के रूप में, क्योंकि आप ऑप्शन राइटर हो तो ऑप्शन के रूप में सामने वाले पर्सन से। It means ये फॉर्मूला है, एक हजार इंटू ये पैसा जा रहा है शेयर खरीदने पे, यस सर, और ये पैसा फ्यूचर में आएगा, इसका प्रेजेंट वैल्यू कर लिया, तो जो डिफरेंस हमारा एक्स्ट्रा लग रहा है वो सामने वाले से उस डेल्टा हेजिंग। और सर रिस्क न्यूट्रल से भी यही आंसर।
और भी फिर मैंने कॉल ऑप्शन के और भी वापस एग्जांपल करवाए बच्चों को, और प्रैक्टिस चाहिए था, खैर आप कर सकते, सिंपल। दो क्वेश्चन थे, क्वेश्चन नंबर 60 और इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 17, दोनों ही क्वेश्चन एक जैसे हैं। हालाँकि क्वेश्चन नंबर 17 टी वाई के 22 है, टी वाई के 22, पर 17 और 16 एक जैसा, तो मैं 16 करवा देता हूँ, 17 चाहो तो आप खुद से प्रैक्टिस करो, एक जैसे ही क्वेश्चन। ओके पढ़े sir. ABT, ABC equity, AB limited equity share जो है अभी कितने का है शेयर का प्राइस? 500। ठीक है सर, अभी 500 रुपये प्राइस। और इन्वेस्टर को लग रहा है कि 70% चांस है कि प्राइस बढ़ेगा और 30% चांस है कि प्राइस 450 रुपये। ये जो प्रोबेबिलिटी दिया ये रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी है, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी हम निकालते हैं। ओके सर, तो इस प्रोबेबिलिटी का क्या यूज है वो मैं बाद में सर। 3 महीने का पीरियड है, कॉल ऑप्शन है, ठीक है sir, on the share exercise और एक्सरसाइज प्राइस कितना 550। सबसे पहला डेल्टा निकालना करते हैं। पॉइंट नंबर सर, डेल्टा का क्वेश्चन कैसे पता लगेगा, पढ़ो अच्छे से। अगर इन्वेस्टर करना चाहता है परफेक्ट हेज, हेज शब्द लिखा हुआ मतलब हेजिंग, डेल्टा हेजिंग, तो कॉम्बिनेशन बताइए कि कितने शेयर खरीदेंगे कितने ऑप्शन। एक ये है कि आप बाइनोमियल ट्री बना लीजिए, या नहीं है बना सकते, जरूरी नहीं है बनाओ चाहे ना, पर आपको C one minus C two निकल जाएगा सर। शेयर का प्राइस कितना 500, 650 हुआ तो 100 का फायदा, और 450 हुआ तो 0, तो 100 माइनस 0, 650 माइनस चार, तो ये आ गया डेल्टा 0.5। डेल्टा 0.5 आया, इसका मतलब सर राइट करेंगे वन कॉल और खरीदेंगे 0.5 शेयर। अब शेयर का प्राइस 650 हो चाहे 450 हो, आपको कैश इनफ्लो निकालना पड़ेगा। अगर 650 हुआ तो सामने वाला कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा तो 100 रुपए का हमारा लॉस, पर हमारे पास तो आधा शेयर है, उसको बेचने पे 325 मिलेगा। और 450 हुआ तो कॉल लैप्स हो जाएगा, हमारे पास 450 का आधा शेयर मतलब किसी भी हालत में हमें कितना मिलेगा 225। अब आज शेयर कितने का 500, आधा शेयर खरीदोगे तो इतना पैसा जाएगा, पर फ्यूचर में दो, दो, 225 आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू, तो जो डिफरेंस आएगा ये क्या आएगा, this is value of call. बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, हो जाएगा। बच्चे डरते हैं मिस्टर दयाल वाले क्वेश्चन से, कुछ नहीं। अब एक बात बस, एक दिक्कत, तो पहले नंबर पे कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, परफेक्ट हेज मांगा। परफेक्ट हेज में क्या बताना था आपको कि हम राइट कितना कॉल करेंगे और कितना शेयर खरीदेंगे, वो डेल्टा से पता। फिर बोला explain how the investor will be able to maintain identical position regardless of the share price, मतलब कैश इनफ्लो बताना था सर, वो भी हो गया। Point number three, if the risk free rate पाँच परसेंट है तो आपको निकालना, हाँ यहाँ दिक्कत है, if the risk free rate पाँच परसेंट फॉर थ्री मंथ, मुझे ऐसा लग रहा था कि पाँच परसेंट पर एनम है, लेकिन यहाँ पाँच परसेंट तीन महीने का रेट ले रखा है। और बहुत सारे बच्चों का कहना सर पाँच परसेंट फॉर थ्री मंथ लिखा तो है, तो आप इसको पर एनम कैसे ले सकते हो? प्लीज़ यहाँ ध्यान रखना, यहाँ पाँच परसेंट तीन महीने का रेट। तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालना वो भी निकाल लिया हमने। अब point number four important, point number four में उन्होंने लिखा expected return on the option. Expected return बताइए, ऑप्शन का वैल्यू कितना निकाला सर? हमने निकाला था thirty five point seven. It means सामने वाले से ऑप्शन की वैल्यू ऑफ प्रीमियम के रूप में आज कितना लोगे sir? Thirty five point seven. It means अगर मैं ऑप्शन खरीद रहा हूं तो आज मैं कितना देने को तैयार हूं? Thirty five point seven one आज मैं दूंगा, तो मुझे फ्यूचर में क्या मिलेगा? फ्यूचर में आपको लग क्या रहा है, इन्वेस्टर को क्या लग रहा है, इन्वेस्टर को अब क्या लग रहा है कि शेयर का प्राइस छह सौ पचास भी हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन, मतलब सौ रुपए का फायदा होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन और जीरो की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री। इन्वेस्टर की प्रोबेबिलिटी के हिसाब से हम काम कर रहे हैं, तो इन्वेस्टर को ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में सत्तर रुपया मिलेगा। आज कितना लगाओगे? Thirty five point seven one, future में कितना मिलेगा? सत्तर रुपए। तो रिटर्न, रेट ऑफ रिटर्न निकाल सकते हो, R O I, return on investment. Investment आज कितना कर रहे हो? Thirty five point seven one. बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालो। क्यों निकालेंगे भाई? एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है ना, एक्सपेक्टेड में कभी भी आप प्रेजेंट वैल्यू नहीं। दूसरी बात इस क्वेश्चन में दिक्कत ये आ रही थी कि बच्चे बोलते कि सर आप तीन पॉइंट में तो आप ऑप्शन राइटर बन गए और इसमें आप ऑप्शन बायर कैसे बन सकते हो? तो ये सब डिटेल में डिस्कशन हो चुका, आपको ऐसे कर। ओके सर, ये वाला क्वेश्चन चाहो तो करना, चाहो तो छोड़ देना, एक ही क्वेश्चन है। फिफ्टीन में हेज, रिस्क फ्री हेज, तो वो सर डेल्टा हेजिंग से पता लग जाए। और रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो क्योंकि कोई क्वेश्चन नहीं है, मैंने बहुत सारे एग्जांपल्स और बहुत सारा रिसर्च करवाए हूँ, अभी ज़रूरत नहीं है, हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, स्किप कर रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन नहीं। पुट कॉल पैरिटी भी नहीं है तो उस पर भी मैं ज़्यादा बात नहीं, काम काम की जो है वो उसकी बात कर। अब सीधा किस पे आ जाते हैं? बीएसएम। फिर भी पुट कॉल पैरिटी देखना है तो आपकी मर्जी, काम की बात बीएसएम। बहुत सारे बच्चे बीएसएम छोड़ते हैं, सात क्वेश्चन तो करके चले जाना दोस्तों, मैं जानता हूँ बहुत जमाने से नहीं आया, प्लीज करके।
बीएसएम में हमें वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालना और वैल्यू ऑफ ऑप्शन का सिंपल सा फॉर्मूला दिया। एक बात समझने की, मैंने बोला यार कि यार एक्सरसाइज प्राइस है मान लो 500 और स्टॉक का प्राइस 530। एक्सरसाइज प्राइस कितना है 500 और ऑप्शन कौन सा है कॉल, कॉल ऑप्शन। और ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा जब 500 से ऊपर जाए। और मैं बोल रहा हूँ मैच्योरिटी को 500 से ऊपर 530 हो गया तो बताइए ये जो मेरे पास पेपर है ऑप्शन का, इसके बदले में मुझे 30 रुपए मिलेगा ना सर, तो यही तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन है। खत्म करो काम। वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने का फॉर्मूला है एस जीरो माइनस ई। पर यार ये प्राइस कब का है सर? ये तो है यार 3 महीने बाद का, और एस जीरो मतलब आज का प्राइस। सर आज का क्या, अब 3 महीने बाद का लो ना, नहीं मालूम ना मुझे 3 महीने बाद का प्राइस क्या होगा। तो सर प्राइस आज का लिया और एक्सरसाइज प्राइस 3 महीने के बाद का, कैसे कंपैरिजन हो सकता है? इसलिए हम इसका क्या करते हैं प्रेजेंट वैल्यू। तो sir S zero minus E वही तो है, एस जीरो माइनस ई, पाँच सौ तीस माइनस पाँच सौ। पर सर शेयर के प्राइस में तो डेविएशन हो सकता है, बस एन डी वन और एन डी टू आपको निकालना, बहुत सारा लॉजिक, बहुत सब कुछ। और सर पुट ऑप्शन का वैल्यू निकालना है तो उल्टा कर देंगे, प्राइस कम होना चाहिए तो ऑप्शन एक्सरसाइज, और मान लो प्राइस 470 हुआ तो 500 माइनस 470, मतलब सर ई इधर आ जाएगा और एस जीरो इधर आ जाएगा, बस मतलब सर फॉर्मूला घूम जाएगा, डी टू की जगह माइनस डी टू। इसके लिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल की जरूरत। सबसे पहले कॉल ऑप्शन की बात कर लेते ज़्यादा। डी वन और डी टू कैसे निकाल, और ये है क्या, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, और मैंने आपको बताया था x minus mu divided by standard deviation, वही है, ये है एक्स, ये है म्यू और ये है स्टैंडर्ड डेविएशन। बाकी बहुत कुछ डेरिवेशन करवाया हूँ। अब क्या है ये डी वन, हम क्या निकाल रहे हैं? हम निकाल रहे हैं कि शेयर का प्राइस कितने टाइम्स बढ़ सकता है, एक्सरसाइज प्राइस से शेयर का प्राइस कितना टाइम्स है, वो एक परसेंटेज में बता दो, वो परसेंटेज हो कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग। एक्सरसाइज प्राइस से शेयर का प्राइस कितने गुना ज्यादा है, प्राइस ज्यादा रहेगा तभी तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। तो हमारा क्या कहना, एक्सरसाइज प्राइस से शेयर का प्राइस कितने परसेंटेज ज्यादा है, परसेंटेज निकाल रहे हैं, इसको हम बोल रहे हैं L N S zero divided by E X. और यहाँ क्या है, यहाँ एवरेज कितना प्राइस, एवरेज, एवरेज, एवरेज समझते हो ना, म्यू मतलब एवरेज, एवरेज कितना ज्यादा होना चाहिए, और वो कैसे निकालूं, आर प्लस ये फॉर्म, ठीक है, और divided by periodical standard deviation. और डी टू कैसे निकलेगा, D one D one minus standard deviation square root two, ये भी मैंने आपको समझाया।
ओके, रिवीजन में बहुत ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, तो सर सीधा बोलो ना, ये याद करना पड़ेगा। हाँ भाई, ये तो याद ही करना पड़ेगा। ठीक है, फिर तो बस खत्म। जैसे 442 डिवाइडेड बाय 400 तो आ गया 1.10 और 1.105 का नेचुरल लॉग निकालना पड़ेगा। नेचुरल लॉग हालाँकि मैंने आपको समझाया हूँ अच्छे से एल एन क्या होता है, और यहाँ समझाया, वैसे तो दिया रहेगा पर अगर कैलकुलेटर से करना है तो वो भी मैंने बता दिया हूँ कि कैलकुलेटर से कैसे किया जाता है एल एन, बताया हूँ कहीं ना कहीं। कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग का जो फैक्टर निकालते हैं, मतलब मैंने कैसे किया था सर, फैक्टर दिया रहेगा कि दिया रहता है, नहीं दिया रहता तो मैंने करवाया हूँ, प्लीज़ मैं यहाँ कैलकुलेटर नहीं सिखाने वाला हूँ, वो आपको आता है। मतलब ये कैलकुलेटर से किया जा सकता है कि हाँ ठीक है। और मैंने पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब भी आपको समझाया। इस मैटर पे बात नहीं करूँगा, मैं सीधा क्वेश्चन पे जाऊँगा। क्वेश्चन आपका टी वाई के 25 और मैं टेबल देखना सिखाऊँगा कि टेबल किधर वाला एरिया देखना, बस और कुछ नहीं। ठीक है, देखिए एक बार सर प्राइस दिया है S zero eight eighty, exercise price दिया है सेवेंटी फाइव, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया पॉइंट फोर, टाइम दिया है पॉइंट फाइव, मतलब छः महीने मतलब पॉइंट फाइव ईयर, are दिया है ट्वेल्व परसेंट, और ये एरिया दिया है, वन टेल एरिया दिया, बस यही समझाना है। एरिया आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है और ये है हमारा टी वाई के। हमें क्या निकालना, वैल्यू ऑफ कॉल की put, sir value of call option, value of call option का हमको फॉर्मूला पता है S zero minus E. S zero को मल्टीप्लाई करोगे एन डी वन से, ई क्योंकि फ्यूचर का उसका प्रेजेंट वैल्यू करोगे, मल्टीप्लाई करोगे एन डी टू से। मुद्दे की बात है कि यार ये डी वन और डी टू क्या है ये निकालना, तो डी वन और डी टू निकालना है। D one L N S zero by E तो अस्सी बाई पचहत्तर, ठीक है। आर मतलब बारह परसेंट, डेविएशन दिया पॉइंट फोर का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू, और टोटल पीरियड कितना दिया पॉइंट, यहाँ एक पॉइंट फाइव। एक गलती ये हो सकती है कि बच्चे यहाँ छः महीने के लिए यहाँ पॉइंट सिक्स जीरो सिक्स कर दे, मत करना। यहाँ आप टाइम से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिक पॉइंट जीरो सिक्स हो। ऐसे स्टैंडर्ड डेविएशन और ये दिया टाइम, तो एल एन आ गया वन पॉइंट जीरो जीरो और इसका वैल्यू दिया रहेगा क्वेश्चन में, दिया हुआ है तो ज़्यादा दिमाग चलाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, और ये दिया तो ये आ गया sir D one point five eight two, ये तो फॉर्मूले से निकाल, पर हमें डी वन नहीं चाहिए, हमें एन डी वन चाहिए। अब ध्यान से देखना मैं कैसे, अब होगा इंटरपोलेशन।
हमारे टेबल में हमें वैल्यू कब की चाहिए? हमें चाहिए point five eight two zero, point five five की दिया, पॉइंट सिक्स जीरो की दी, तो हम इंटरपोलेशन करके काम कर सकते हैं। पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू है ये और पॉइंट सिक्स जीरो का वैल्यू ये, और हमें चाहिए पॉइंट एट टू जीरो। इंटरपोलेशन करना आपको आता है। तो सर ये आ गया पॉइंट टू एट जीरो थ्री। ये एरिया कौन सा आया सर? ये वाला एरिया आया है टेल एरिया, पर हमें कौन सा चाहिए? ये वाला जो एरिया आया है, ये एरिया कौन सा आया है चेक करो, ये एरिया कौन सा दिया सर? ये वन टेल एरिया दिया है और हमें बीएसएम में क्यूमुलेटिव एरिया दिया, देखना है। तो सर हमें ये दिया है और हमें चाहिए ये, तो क्या वन से माइनस करना पड़ेगा ये? इसलिए मैंने यहाँ वन से माइनस किया हो, ठीक है। मुझे क्या चाहिए? मुझे बॉडी एरिया चाहिए, तो मैंने इसको वन से माइनस किया होगा, देख लेना मैंने वन से माइनस कर, इसको भी वन से माइनस किया। एन डी वन कैसे निकाला जाता भैया? B S M, B S M, B S M, फटाफट से B S M. Sir B S M में कुछ नहीं करना, सबसे पहले डी वन निकालना है, निकाला डी फॉर्मूले में पुट कर, फॉर्मूले में पुट करके सर डी वन निकाल लिया, कोई दिक्कत नहीं। अब सुनना ध्यान से, डी वन निकाला, जब डी वन निकल गया, ये निकल गया हमारा डी वन, जब डी वन निकल गया पॉइंट फाइव एट टू जीरो, अब हम सबसे पहले इंटरपोलेशन कर लेंगे, और इंटरपोलेशन करने के बाद आ गया हमारे पास point two eight zero. Yes, पर ये कौन सा एरिया दिया? टेल, और हमें कौन सा चाहिए? बॉडी। तो इसको हम हमेशा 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 हमें कौन सा चाहिए? बॉडी एरिया। ये हमने वन से माइनस कर, ऐसे ही दूसरे वाले का भी हम काम करें। तो फाइनली आंसर आ गया डी वन कितना आ गया? पॉइंट सेवन वन, ऐसे डी टू नहीं, और बस हो गया फिर। और फिर सीधा मल्टी यहाँ लिखेंगे और सीधा सीधा आंसर। बीएसएम में खास बात इतना भर याद रखना कि हमें कौन सा एरिया देखना होता है, बॉडी। और सर अगर माइनस डी वन बोला है, अगर माइनस आ गया, सुनना आप इतने, सुनो सुनो सर, अगर मान लो, मान लो ये माइनस का साइन होता, ये जो है ये माइनस का साइन होता, तो फिर तो यार ये हमारा टे, टेल एरिया से काम चलता। अगर माइनस का साइन है तो टेल एरिया, अगर माइनस का साइन नहीं है तो बीएसएम में बॉडी एरिया ही देखना पड़ेगा। ऐसे डी टू भी निकाला, वन से माइनस और आंसर। तो सर ये करने की ज़रूरत नहीं है, वो एक क्वेश्चन कर लेना सफिशिएंट, और ये वाला क्वेश्चन भी करने की ज़रूरत नहीं, ये आई सी ए आई का क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी करने की ज़रूरत नहीं।
ये भी करोगे क्या, जरूरत नहीं है। फिर मेरा पूरा focus ICA. Put call parity देख लेना एक बार, क्योंकि उसका यूज कहाँ है, उसका यूज यहाँ आने वाला है पुट कॉल पैरिटी का। ये वाला क्वेश्चन आपको देखना, ठीक। इस क्वेश्चन में क्या खास बात है, कोई खास बात नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। पहला पीएसएम से वैल्यू निकालिए बोल रहा है, वो निकाल लिया था आप लोगों ने। अब मेरे ख्याल से इसमें ज़्यादा की दिक्कत नहीं थी, वैल्यू ऑफ कॉल निकाल लिया था, N D one N D two निकाल कर यहाँ फाइनली आ गया था ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव। कितना कर लो, और मतलब हमारे लिए वैल्यू आया था ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव और पूछा गया था कि बताइए ऑप्शन अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। एक्चुअल में प्रीमियम कितना देना है, ट्वेंटी फाइव, हमारे लिए है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव टू, तो ठीक है भाई सस्ता है, पच्चीस रुपये देने में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। तो ऑप्शन is under price, ठीक है सर। पॉइंट नंबर टू में क्या बोल रहा है कि अगर मान लो जो शेयर का प्राइस है, करंट प्राइस तीन सौ अस्सी होता तो क्या होता, मतलब सर कितना था अभी प्राइस, अभी था चार सौ पंद्रह की जगह तीन सौ अस्सी, तो इस बार ना माइनस में आया होगा, इसकी वजह से माइनस में आ गया। माइनस में आ गया तो हमको कौन सा एरिया देखना है सर, माइनस में आया तो हमको टेल एरिया, बस उसी हिसाब से हमने। अब फंसे कहाँ थे मैं आपको बता, वैल्यू ऑफ पुट पूछा तो पुट कॉल पैरिटी से कर लेना, पुट कॉल पैरिटी आपको थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा। इक्वेशन था पुट कॉल पैरिटी का, क्या इक्वेशन था याद है? मैंने करवाया नहीं हूँ, रिवीजन में तो नहीं करवाया हूँ, पर आपको इक्वेशन तो याद करना पड़ेगा। P zero plus S zero ऐसा कुछ था, is equal to C zero plus present value of exercise price, करवाया हूँ यार। अब बहुत सारी चीज़ें मैं डिस्कस नहीं कर सकता क्योंकि इंपॉर्टेंट हमारे लिए फिर। एक और क्वेश्चन है, अगर चार सौ आठ रुपये और डिविडेंड भी है दस रुपए, एक्सपेक्टेड डिविडेंड है, तो मैंने आपको बताया था कभी भी आप जो प्राइस लोगे वो क्या लोगे, एक्सक्लूडिंग डिविडेंड, मतलब चार सौ आठ में से प्रेजेंट वैल्यू ऑफ दस रुपया माइनस कर देना, ऐसा मैंने करवाया। बाकी कोई बस बोर्ड में नहीं है, पर चार सौ आठ में से दस रुपए का प्रेजेंट वैल्यू माइनस कर देना, क्योंकि हमें एक्स डिविडेंड प्राइस लेना होता है, क्यों लेना होता वो डिटेल में डिस्कशन किया। एक क्वेश्चन पहले वाला कर लेना भाई, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ओके सर, ऑप्शन में बस इतना ही है, और यहाँ आपको खुद को मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि थोड़ा जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ। मैं कॉन्सेप्ट समझाने के चक्कर में ज़्यादा नहीं हूँ, मैं याद दिलाने के चक्कर।
अब बात है फ्यूचर की, तो ये पार्ट खत्म होता है। फ्यूचर आएगा अगली क्लास में, जिसमें फ्यूचर, क्योंकि फ्यूचर के ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, फ्यूचर इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और फ्यूचर में आर्बिट्रेज भी है, आर्बिट्रेज पक्का करना भैया, छोड़ नहीं सकते आप आर्बिट्रेज। तो फ्यूचर में आर्बिट्रेज है वो करना है, बीटा मैनेजमेंट है वो करना है। और उसी में हम डेरिवेटिव का जो थियरी आया ना, वेदर डेरिवेटिव इलेक्ट्रिक, वो भी कर लेंगे, ठीक है। आज की क्लास ओवर कर रहा हूँ, प्लीज़ अगर नहीं बनाओगे तो पछताओगे, बनाकर देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। और सर हमको बहुत ज़्यादा डिटेल में करना है तो उस और भी रिवीजन है पिछले साल का मेरे पास, पिछले अटेम्प्ट का रिवीजन आठ आठ नौ नौ घंटे का, तो आप वो देख लीजिए, वहाँ मैंने एक एक चीज़ समझाया, बी एस एम वगैरह ये सब कुछ। या मैं आपका ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करता, आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ। Thank you, मिलते हैं अगले पार्ट में, फ्यूचर से स्टार्ट करेंगे।